तो शुरुआत में आज के क्लास में हम लोग सिर्फ एसे का एक प्लानिंग देखेंगे कि एसे का प्लानिंग एक्चुअली होता कैसे है, एसे में फॉर्मेट कैसे तय होता है, एसे में हमको पढ़ना क्या रहता है, ये बात तय होता है। और अगर हम ऐसा पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले एक फॉर्मेट समझो कि एसे में फॉर्मेट क्या होता है। वैसे यहाँ आप बैठे हुए हो, मैक्सिमम छात्र जानते भी होंगे, फिर भी हम चीज़ों को समझते हैं कि एसे में अगर हम बात कर रहे हैं तो दो मुद्दे हमारे, दो इसके हिस्से बन जाएंगे। सबसे पहला अगर मैं हिस्सा बोलता हूं तो वो राष्ट्रीय स्तर के। सबसे पहले तो इसका फॉर्मेट भी अगर हम तय करें तो आप सभी जानते होंगे कि ये हमारा पेपर नंबर टू है। कौन सा पेपर है हमारा? ये पेपर नंबर टू के बारे में बात करते हैं कि भाई ये हमारा पेपर नंबर टू कहा जाएगा, जिसका नाम है निबंध लेखन। निबंध लेखन आपका वास्तविकता में पूरा व्यक्तित्व परिचय है कि आप समाज के बारे में क्या जानते हो, किसी घटना के बारे में क्या जानते हो। तो हमारे सिलेबस में बराबर लिखा हुआ है, वैसे यहाँ पर थोड़ा इनकम्प्लीट शब्द लिखा गया है, अगर इसको मैं अगर पूरा कर दूं तो यहाँ पर लिखा जाएगा वह है अंतरराष्ट्रीय। क्या लिखा रहेगा? अंतरराष्ट्रीय एवं क्या लिखा रहेगा? राष्ट्रीय स्तर के दोनों मुद्दे रहते हैं। इन दोनों को मिलाकर एक भाग बनता है जिसको हम लोग यहां पर कहेंगे भाग नंबर एक कहा जाएगा। Part-1 है ये। इस पेपर के दो भाग बनेंगे। और दूसरे पार्ट में अगर मैं बात करता हूं, दूसरे पार्ट अगर मैं बात कर रहा हूं, ये लो भाई भाग नंबर दो के बारे में हम बात करेंगे, जिसमें हमारा छत्तीसगढ़ स्तर के मुद्दे रहेंगे। छत्तीसगढ़ की घटनाओं के बारे में आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे यहां पर मैं आपको अंतरराष्ट्रीय और राष्ट्रीय दोनों शब्द को इसलिए साथ में रखने बोला क्योंकि आपसे जोड़कर जी ट्वेंटी के बारे में भी प्रश्न पूछा जा सकता है, आपको इजराइल फिलिस्तीन या इजराइल हमास संघर्ष के बारे में भी पूछा जा सकता है, यूनाइटेड नेशन की आज वर्तमान में क्या भूमिका है इसको भी लेकर पूछा जा सकता है, इतना बड़ा संस्थान होने के बाद किस प्रकार वह तीसरे विश्व युद्ध की ओर बढ़ रहा है यह भी पूछा जा सकता है। बहुत सारे मुद्दे तो याद रखेंगे, अंतरराष्ट्रीय मुद्दा भी आपसे पूछा जाता है। अच्छा, मैंने बोला अंतरराष्ट्रीय और राष्ट्रीय दोनों मुद्दे से अगर प्रश्न पूछे जा रहे हैं, दोनों प्रकार के मुद्दे से अगर प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो यहां पर आपको टोटल चार प्रश्न दिए जाते हैं। अगर मैं बोल रहा हूं यहां पर आपको मैंने बोला चार प्रश्न दिए जाएंगे और इन चार प्रश्न में से आपको दो प्रश्न को, चार में से हमको दो प्रश्न को सॉल्व करने होते हैं। चार में से कोई भी दो, अभी पैटर्न भी दिखाऊंगा कि कैसे वो आता है, कैसे उसमें से आपको सेलेक्ट करने होते हैं। चार में से दो, सेम कहानी यहां पे भी रहेगा, यहां पे भी चार आपके दिए रहेंगे मुद्दे, चार में से दो सेलेक्ट करना है। इसका मतलब यहां से दो उठाना है, वहां से दो उठाना है, टोटल आपको चार लिखना है। और हर एक जो मुद्दा रहेगा वो सात सौ पचास शब्द का रहेगा। वैसे शब्दों में ज्यादा परेशान नहीं होना है, वो जगह छोड़कर दे देता है।
आपको इतने में लिखना है तो आपको उतने में लिखना है। शब्द गिनने विनने वाला जैसा चीज मेरे को लगता है सिर्फ यहाँ लिखने के काम आ रहा है, नहीं तो आप ही ये बताओ 2 नंबर का हम लिखते हैं, भले कितना बोले 30 शब्द में लिखना है, लेकिन हम आज तक कभी गिने क्या लिखने के बाद? नहीं सर, 4 लाइन लिखा रहता है, भर देना है बस, इसको किसी भी टाइप से भरना है, लेकिन इसको भरना है। वैसे यहाँ शब्द मैटर नहीं करता है, मैटर ये करता है, सही मायने में बोलूँ 4 पेज 5 पेज छूटा रहता है। जो एक पेज आप लोग कॉपी जो देखे हुए हो वैसा लगभग 5 पेज लिखना है आपको, 5 पेज लिखना भी सीखेंगे हम लोग उसमें। तो यहाँ पर 750 शब्द रहेंगे। अच्छा, हर एक जो रहेगा वो 50 नंबर का रहेगा, हर एक जो है वो 50 नंबर का, तो टोटल कितने मार्क्स का हो गया ये? 100 मार्क्स का हो गया आपका, एक पार्ट से 100 नंबर का, और अगले पार्ट से भी रहेगा, हर एक आपका 50 मार्क्स का रहता है, तो टोटल कितने मार्क्स मिल गए? 100 मार्क्स। एक भाग से 100, एक भाग से 100, टोटल कितने मार्क्स हो गया आपका? 200 मार्क्स का हो गया ये पेपर। 200 नंबर का आपका मेंस हो रहा है, निबंध लेखन हो रहा है। 4 ठो लिखना रहेगा, 2 इधर से 2 इधर से, उधर का ना इधर आएगा, इधर का ना उधर जाएगा। अच्छा चलो भाई, ये तो एक सिंपल मुद्दा हो गया। अगर इसी का अगर मैं आपको फॉर्मेट दिखाऊं तो जैसे पेपर को एक बार दिखा देता हूं कि पेपर एग्जैक्टली होता कैसे। ये देखो आपको मुद-, पार्ट ऐसा आएगा, पेपर ऐसा आएगा, भाग नंबर 1 लिखा हुआ है जिसमें अंतर्राष्ट्रीय एवं राष्ट्रीय स्तर का लिखा हुआ है। ऐसे आपको 4 पॉइंट दिखा रहेंगे, बाकी सब लिखा हुआ है जो मैंने आपको बताया, प्रत्येक 50 नंबर का है, 750 शब्द में लिखना है, हिंदी व अंग्रेजी दोनों माध्यम में आप लिख सकते हो। अब हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा बात करते हैं। मैंने बोला यहाँ पर ऐसे 4 टॉपिक रहेंगे। सबसे बड़ा खेल तो शुरुआत में ही होता है, सबसे बड़ा खेल शुरुआत में होता है, आप सेलेक्ट किसको कर रहे हैं। इन चारों पॉइंट में से सेलेक्ट करना ही सबसे बड़ा टास्क है। बच्चे को लगता है वो लिखते लिखते खेल कर रहा है, लिखते लिखते टैलेंट दिखा रहा है। सबसे बड़ा टैलेंट तो शुरुआत में होता है। आपको सिर्फ सेलेक्ट करने में भी अगर 10 मिनट लग रहा है तो आप 10 मिनट सिर्फ सेलेक्ट करने में लगा दो, क्योंकि ऐसा ना हो आप सेलेक्ट कर लिए हो और लिखना स्टार्ट किए हो, आधे में जाकर सोच रहे हो और क्या लिखूं, फिर याद आ रहा है अरे यार ये वाले में तो मेरे को ये, ये याद आ रहा है, उस समय पूरा कहानी खत्म हो जाएगा आपका। अगर ऐसा हो गया तो एक तो दिमाग भी खराब हो जाएगा, आप दिमाग भी ढंग से, फिर ऐसा होता है तो हमारा दिमाग भी अनबैलेंस हो जाता है। सेलेक्ट करना बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट। सेलेक्ट करने में बहुत सारे मुद्दे होते हैं, जैसे इन चारों में से क्या सेलेक्ट कर रहे हो। कभी-कभी तो ये भी होता है, बहुत बड़ा अगर बताऊं यहाँ पर cgpsc में अगर पैटर्न बताऊं तो हमको तो वो सेलेक्ट करना चाहिए जो कोई नहीं लिखता है। रियल में पैटर्न ये होता है, अगर सब जी ट्वेंटी को लिख रहे हैं, सिर्फ सब के सब जी ट्वेंटी लिखे थे, और अगर सब जी ट्वेंटी को लिखे थे तो आप फाइव, फाइव जी नेटवर्क, अगर कोई यहां पर फाइव जी नेटवर्क लिख रहा है तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा।
ये भी मैटर करता है, लेकिन वो बात अलग है। वो बात को ध्यान में रखते हुए आपको देखना है आपके पास कंटेंट किसका ज़्यादा है, किसका स्ट्रांग है, किसको आपने लिख लिख कर प्रैक्टिस किया है। तो सेलेक्ट करना सबसे बड़ा टास्क है। राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय कोई भी दो सेलेक्ट करें, किसी भी दो विषय को आप लिखना स्टार्ट करेंगे। उसके बाद अगर मैं बात करता हूं वैसी ही, वैसी जैसे पिछले साल का पेपर है, एक मुद्दा आया जी ट्वेंटी, क्योंकि इसका बैठक हमारे भारत में हुआ था तो हमको पता रहता है कि भैया ये ऐसे हमारे मुद्दे रहेंगे। Indian Premier League IPL, IPL तो वैसे 2008 से चल रहा है, लेकिन ऐसे किसी भी मुद्दे पर, अच्छा उन्होंने कुछ नहीं बोला है, आप कुछ नहीं बोला है कि क्या लिखो कैसे लिखो, आईपीएल का बढ़ता महत्व लिखो, क्या नहीं बोला, जो जानते हो लिखो, क्या शुरुआत हुआ कैसे हुआ। हाँ, प्रेजेंटेशन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आप उसको प्रेजेंट कैसे करोगे बहुत मायने रखता है। मैंने क्या बोला उसके बाद 5G नेटवर्क, चर्चा में आजकल 5G नेटवर्क, हाँ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये हम सबको पता था कि आने वाला था। सही मायने में बोलो लगभग लगभग हर बच्चे को पता था कि दो मुद्दे इस साल पूछे ही जा सकते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत बड़ा चर्चा का विषय था, हर देश में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड अभी भी चर्चा का विषय है, लेकिन अब एक बार आ गया है तो लगभग लगभग एक दो साल तक आने का चांस इसका कम हो जाता है। तो लगभग इवन हमारे निबंध के बुक में भी हमने जो ऐसे लिखकर बच्चों को दिया था उसमें दो ही दिए थे, एक जी ट्वेंटी दिए थे, एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ही दिया हुआ था। तो लगभग लगभग उनसे दोनों प्रश्न आ गए थे। तो ये चार मुद्दे रहेंगे, चार में से दो आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने से पहले एक दिमाग में प्लानिंग करना पड़ेगा, इसमें मैं क्या-क्या सोचूंगा, इसमें मैं क्या-क्या लिखूंगा, इसके मेरे पॉइंट क्या-क्या पे हैं, ऐसा हमको सोचना पड़ेगा। सेम अगर, अगर मैं बात करता हूं तो अगला वाला हम देखते हैं, यहाँ पर सेम है छत्तीसगढ़ राज्य स्तर के मुद्दे, उसमें आया था छत्तीसगढ़िया ओलंपिक, क्योंकि भूपेश baghel ने बहुत खेलवाया था, दौड़ा है ना, कई स्तर पर खिलाया था, महिलाओं को बच्चों को दौड़ा दौड़ा के थका दिया था वो, है ना। तो आना ये कंफर्म था कि यहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे और आया भी है। उन्हीं का प्रोजेक्ट से भी क्वेश्चन आया था, राम वन पथगमन परियोजना, हरेली तिहार भी आया था, लगभग लगभग तीनों छत्तीसगढ़िया संस्कृति और आदिवासी नृत्य महोत्सव, पूरे का पूरा सही मायने में बताऊं सब एक प्रकार से संस्कृति से पूछ दिया गया था। ऐसा होता नहीं है वास्तविक, अगर पेपर सेट करना होता है तो उसका एक डायमेंशन होता है, हर एरिया कवर करना पड़ता है। हमको दुर्बल वर्ग से भी प्रश्न देने होते हैं, योजनाओं से भी देने होते हैं, संस्कृति से भी बोने, देने होते हैं, अर्थव्यवस्था से भी होता है, तो उसका प्रॉपर डायमेंशन सेट होता है। वो बात अलग है, अब इसमें कोई डायमेंशन नहीं, बिना हाथ पैर का पांच ठो चार ठो उठाकर दे दिया गया टॉपिक, तो ऐसा दिया गया था बच्चे ने, आपको जैसा लगता है। हरेली तिहार के बारे में आप जानते हैं, हाँ जानते हैं, इसका मतलब ये नहीं घर में जो मनाते हैं उसी को नहीं लिख देना है। हरेली तिहार को आपको अभी से जोड़ जोड़ कर आपको लिखना रहेगा, आपको चीजों को समझना पड़ेगा। सेलेक्ट करना हम सीखेंगे क्या है कैसे है, मूर्त अमूर्त अलग-अलग होता है, सब में मुद्दे अलग होते हैं। खैर तो ये चार ऑप्शन, चार में से दो सेलेक्ट करना है, कोई भी, कोई भी दो, आप जैसा आपको उचित लगता है, सबके अपने अपने विचार, सब अपने अपने तरीके से सेलेक्ट करते हैं। अच्छी बात यह है, ये नहीं बोला इन दो में से एक सेलेक्ट करो, इन दो में से एक सेलेक्ट करो, नहीं तो और उलझ जाते। सबसे अच्छी बात है चारों में से आपको जो उचित लगता है आप वो सेलेक्ट करो।
आखिरी में आपको आरटीआई का कॉपी भी दिखाऊंगा कि एक आरटीआई का कॉपी जिसमें अच्छा मेंस कैसे लिखा गया, निबंध और मार्क्स कैसे आए, ये भी दिखा दूंगा ताकि आपके दिमाग में एक फॉर्मेट चले। चलो भाई, मैंने पहला एक पार्ट कंप्लीट किया जिसमें मैंने आपको दिखा दिया कि ये फॉर्मेट होना चाहिए। अब इस बात को ध्यान रखें, जब हम निबंध में जब हम टॉपिक उठाएंगे या हमको जो चार टॉपिक दिए जाते हैं, वो जो चार टॉपिक जो होते हैं वो दो टाइप के होते हैं। अगर सही तरीके से क्लासीफाई करोगे तो वो दो टाइप का होता है। अगर मैं दो टाइप का अगर मैं बोल रहा हूं तो एक होता है हमारा मूर्त, एक होता है हमारा अमूर्त। ये दो मुद्दे आपको याद रखने हैं, मूर्त अमूर्त। क्या है मूर्त और क्या है अमूर्त। अगर मूर्त में अगर मैं बात करूं, इसका थोड़ा सा आपको परिभाषा अगर समझाऊं, मूर्त वो चीज होता है जो आपको पूर्णतः दिखता है, जिसको आप पूर्णतः देख सकते हो, साथ में दिख रहा है आपको। कोई ऐसी जगह के बारे में पूछ दिया है जो आपको दिखता है, जिसके बारे में आप जानते हो, जिसका एक डायमेंशन है, उसको मूर्त कहा जाता है। अमूर्त, एब्स्ट्रैक्ट, हम समाजशास्त्र में पढ़े ही हैं, जिसका कोई डायमेंशन नहीं है, जिसको पर्टिकुलर कोई रूप नहीं है, आपको दिख नहीं रहा है, लेकिन उसके बारे में आपको विश्लेषण करना है, आपको उसके बारे में लिखना है, आपको अपना विचार रखना है। उदाहरण के लिए बताता हूं, आपको एक बोल दिया गया भारत में गरीबी, चलो भाई भारत में गरीबी, सिर्फ इतना ही लिख दिया, एग्जाम्पल बता रहा हूं आपको। यह वास्तविकता में एक अमूर्त टॉपिक होता है, अमूर्त कहा जाएगा। गरीबी का कोई डायमेंशन नहीं है। मैं बोलूंगा गरीबी के बारे में चर्चा करो, कहीं पे गरीबी ऐसे एक साथ नहीं है, कोई पहाड़ के बारे में नहीं पूछा हूं मैं, या किसी नदी के बारे में नहीं पूछा हूं मैं, या पर्टिकुलर अबूझमाड़ के में नहीं पूछा हूं मैं, ये दिखेगा नहीं आप। ये गरीबी के बारे में आपको पूरा चर्चा करना है। गरीबी को लेकर डेटा चाहिए, गरीबी का स्थिति है, अनुमान है, इससे प्रभाव क्या पड़ेगा। तो ऐसे टॉपिक में आप तभी जाइएगा जब आपको लगे उसके बारे में पूरा कंटेंट। अदरवाइज सबसे अच्छा होता है मूर्त, जो सीधा आपको दिखता है। मूर्त में अगर मैं बात करूंगा, जैसे अभी एक छोटा सा उदाहरण देता हूं, एक साल एग्जाम्पल में, एक साल क्या, एक साल जस्ट पहले एक प्रश्न आया, और वो प्रश्न आया था, हमारा एक प्रश्न पूछा गया, प्रश्न आया था अबूझमाड़, क्या लिख दिया गया? अबूझमाड़। ये लो भाई, ये मूर्त है, आया था क्वेश्चन essaywriting, लिखो अबूझमाड़ के बारे में, क्या जानते हो अबूझमाड़, उनका स्थिति क्या है, कहां पर है, दंडकारण्य का कौन सा क्षेत्र में आता है, कैसी दशाएं हैं, जलवायु दशाएं किस प्रकार है, सांस्कृतिक स्थिति क्या है, वहां पे आर्थिक क्रियाकलाप क्या होता है, वहां पर सांस्कृतिक भिन्नता किस प्रकार विद्यमान है, वह हमारे भारत में किस प्रकार योगदान रखता है, वहां पर समस्याएं किस प्रकार है, उन समस्याओं का निदान किस प्रकार किया जाता है। यह है अबूझमाड़, आपको दिख रहा है। अबूझमाड़ देखते ही बहुत लोगों के दिमाग में चले गया होगा कि कहीं पर नारायणपुर और उसके आसपास के क्षेत्रों के बारे में मैं बात कर रहा हूं। बहुत सारा चीज आपके दिमाग, इसको कहा जाता है मूर्त।
बजट आपको कुछ नहीं, पिछले ही साल, पिछले के जिस साल अबूझमाड़ आया था उस साल बजट भी आया था। चलो आपको इस साल बोल दिया गया छत्तीसगढ़ का बजट 2024-25, ये मूर्त है। बजट का एक फॉर्मेट है, एक पेज है, पेज में डिटेल है, डेटा है, क्या राजस्व है, क्या हमारा पूंजीगत है, उस बजट में किस किस क्षेत्र में क्या क्या व्यय के बात किया गया है। इसको कहा जाता है मूर्त, जो चीज दिखता है और जो चीज आपको सोचने पे मजबूर करता है। अगर मैं बात करूं इजराइल या बोले रूस और यूक्रेन युद्ध को रोकने में यूनाइटेड नेशन की असफलता के कारण या उसकी असफलता, या सिर्फ कुछ नहीं लिखा, रूस यूक्रेन युद्ध और यूनाइटेड नेशन, बस इतना ही लिखा, बस इतना ही लिखा। ये आपको दिखेगा नहीं क्योंकि ये विचारों से जन्म हुआ है, कारण है तो अमूर्त कहलाता है। वहां पे आपके विचार बहुत मायने रखते हैं, सीधा आपके विचार का मुद्दा आ जाता है। तो मेरे कहने का मतलब है वो चीजें जो दिखे वो मूर्त है, वो चीजें जो ना दिखे वो अमूर्त होता है। मैक्सिमम टाइम कोशिश करना है मूर्त में चले जाना है आप, मैक्सिमम टाइम कोशिश कर, जो दिखता रहता है ना उसको हम ज्यादा लिखते हैं। उदाहरण के लिए इस साल एक आने वाला है ऐसे में टॉपिक जिसका नाम है महतारी वंदन योजना। कंफर्म है, कंफर्म मतलब मेरे साइड से है, आयोग का अपना अपना अलग ही दिमाग चलता है। अगर वो डायमेंशन नहीं रहेगा, मुद्दों को नहीं समझेगा, गहराइयों को नहीं समझेगा, तो ऐसे का टॉपिक तो पांच मिनट में भी डिसाइड हो जाता है। बैठ जाओ, क्या है, चाय पीते पीते चार ठो लिख दो। अब आपको पता ही नहीं, आप चारों संस्कृति दे दिए हो, इतना भी नहीं पता है आपको, तो आप कुछ भी पेपर सेट कर सकते हो। तो मेरे कहने का मतलब है अगर सही मायने में बोले तो इस साल महतारी वंदन योजना ये कहलाएगा, एक योजना है, ये योजना है, ये मूर्त है, ये दिखता है योजना में क्या प्रावधान है, कब प्रारंभ किया गया, कितने के रुपए का, इससे प्रभाव क्या पड़ेगा, महिलाएं आर्थिक रूप से सशक्त होगी, उनको आ, अगर हम बात करेंगे उनको इस क्षेत्र में नए काम करने के लिए, नए उद्योग के लिए, कुटीर उद्योगों को इसके माध्यम से बढ़ावा दिया जाएगा। ऐसे बहुत सारे मुद्दे हैं। पहला टॉपिक मेरा वही रहेगा, वहीं से स्टार्ट करेंगे। वो मूर्त है, वो दिख रहा है पूरे का पूरा, उसको मूर्त कहा जाता है। तो मूर्त अमूर्त समझ में आया। अमूर्त को भी अगर आप डिवाइड करना चाहोगे तो मूर्त ऐसा रहता है, कोई इतिहास की घटनाओं से संबंधित दे देगा, या भूगोल, जैसे मैंने अभी कहा भूगोल में कौन सा मुद्दा बताया मैंने, अबूझमाड़, या किसी साल छत्तीसगढ़ में पर्यटन एक टॉपिक आ गया, छत्तीसगढ़ में पर्यटन, ये लो भाई बताओ क्या है पर्यटन, दिख तो रहा है पर्यटन कहाँ कहाँ जलप्रपात, कहाँ कहाँ ऐतिहासिक स्थल है, कहाँ कहाँ सांस्कृतिक स्थल है, सब तो दिख ही रहा है। पर्यटन का योजना आपको दिख रहा है। हाँ, थोड़ी बहुत दिमाग लगाना पड़ेगा कि इसमें अभी कमी क्या है, इसमें भविष्य में संभावनाएं क्या है, विकास कैसे किया जा सकता है। तो मेरे कहने का मतलब है ऐसा मूर्त अमूर्त, कभी भी पेपर देखोगे ना, चारों को आपको ढंग से समझना है कि वो पूछ क्या रहा है, कोशिश करना है मूर्त में चले जाए, जो दिखता है उसको हमको ज्यादा समझ में आता है। अच्छा चलो भाई, अगर मैं बात करता हूं ओवरऑल, अब अगला वाला चर्चा जो मैं कर रहा हूं उसको समझिएगा। सीधा निबंध लेखन के बारे में बात करता हूं। अगर हम निबंध लेखन का कार्य कर रहे हैं तो पूरे के पूरे पेपर में जो आपका पांच पेज रहता है, उस पांच पेज में मेनली तीन हिस्से होते हैं। पांच पेज में मेनली तीन हिस्से होते हैं। अब वो तीन हिस्सा होता है, एक होता है भूमिका, और बीच में होता है पूरा कंटेंट, बॉडी, मेन बॉडी कहा जाता है जिसको हम लोग विषय कहेंगे, और आखिरी में थोड़ा सा लिखना पड़ेगा निष्कर्ष। इसका भी बंटवारा करूंगा मैं, इसका भी बंटवारा करूंगा, लेकिन ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है। या ये भूमिका को अगर मैं सही शब्दों में और एक छोटा सा शब्द अगर मैं बात करूं तो इसी भूमिका को कहा जा सकता है शुरुआत में जो आप इसमें प्रस्तावना लिखते हैं। क्या लिखते हैं हम लोग इसमें? प्रस्तावना। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। असली कहानी तो यहीं छुपा हुआ है। चेक करने वाला पेपर को पलटेगा, इसे पढ़ने में बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं लेगा, ऐसे का वो फॉर्मेट देखेगा, बीच बीच का वो डेटा देखेगा, आपका वो तकनीक देखेगा, लेकिन कुछ पढ़े या ना पढ़े ये बात सत्य है कि वो आपका प्रस्तावना जरूर पढ़ेगा। इसको भूमिका कहा जाता है। और उस भूमिका में ना, उस भूमिका में पूरे पेपर का सार होता है, उस पूरे पेपर का सार होता है। सही समझने वाला, जो चेक करने वाला है, ये भूमिका से ही आपकी कहानी समझ जाता है। और उसके बाद हमारा मेन बॉडी बनता है विषय, जिसमें हम बहुत सारे मुद्दों पर चर्चा करेंगे। अभी एक एक करके आऊंगा मैं इसके बारे में। और आखिरी में कम से कम चार लाइन पांच लाइन का निष्कर्ष कंक्लूड करना जरूरी है, कंक्लूड करना जरूरी है। अब कंक्लूड करने का मतलब होता है आपका विचार पूछ रहा हो। आप भी तो अधिकारी बनने वाले हो ना, आप तो बोल रहे हो ना मैं डिप्टी कलेक्टर बनने वाला लायक हूं, आप अपने आप को साबित कर रहे हो, करो साबित। यहां पे आप, आपका विचार क्या होता है? मणिपुर हिंसा, चलो इस साल का टॉपिक है मणिपुर हिंसा। अब आपको आखिरी में कंक्लूड करना है, तो कंक्लूड करना भी एकदम ढंग से होता है। और जब हम कुछ चीजों को कंक्लूड करते हैं तो उसके सकारात्मक और नकारात्मक, पॉजिटिव और निगेटिव दोनों पहलुओं को ध्यान में रखते हैं। अब मणिपुर हिंसा है तो बिल्कुल हमको लास्ट में बताना पड़ेगा। निश्चित ही इतने हमारे डिस्कशन से हमको यह बात समझ में आया कि हिंसा समाज में एक बुरा प्रभाव डालता है, आर्थिक सामाजिक विकास में वो बाधा डालता है। कहीं ना कहीं यहां पे प्रशासनिक लेट लतीफी या प्रशासनिक नियंत्रण का कमजोर होना भी इसका एक कारण होता है। अगर इस पर हमारा नियंत्रण नहीं रहा तो पर्टिकुलर एक क्षेत्र में रह रहने वाले सामाजिक लोगों में इसका बुरा प्रभाव पड़ेगा। इसको किसी भी तरीके से कार्यपालिका, विधायिका के नियमों से, कानूनों से इस पर नियंत्रण लाना आवश्यक है। तो मेरे कहने का मतलब यह है कि निष्कर्ष में आपको पॉजिटिव निगेटिव, वो तो उसमें तो पॉजिटिव पहलू लिखना पड़ेगा, महतारी वंदन योजना के बारे में लिखना पड़ेगा। जितना भी आप पांच पेज लिख रहे हो उसमें आप ये समझ लो, पांच पेज जो आप लिख रहे हो उसमें लगभग अस्सी परसेंट एरिया आपका पूरा विषय में जाएगा।
लगभग 10% एरिया आपका प्रस्तावना लिखने में जाएगा और लगभग 10% एरिया आपका निष्कर्ष लिखने में जाएगा। मेन तो है इसमें हम पूरा समय देंगे, लिखने में समय दे रहे हैं, लेकिन सही मायने में बोलूं जब आप लिखते रहेंगे तो जो ज्यादा समय देना है, भले ये सिर्फ 10% लिख रहे हो, लेकिन मेरे दिमाग में से पूरा लिखने का 80% समय हमको प्रस्तावना और भूमि निष्कर्ष बनाने में देना चाहिए। अगर हम ये चेक, हम ये सोच रहे हैं कि चेक करने वाले के दिमाग को पढ़े, तो हमको ये दोनों मुद्दे को ध्यान रखना बहुत जरूरी है। अच्छा चलो, सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूं भूमिका। प्रस्तावना क्या होता है इस बात को समझें। वैसे अगर प्रस्तावना के बारे में अगर मैं बात करूं तो संविधान का प्रस्तावना आपको अगर याद दिलाता हूं, संविधान की प्रस्तावना को जब हम पढ़ते हैं तो उस प्रस्तावना से क्या चीज समझ में आता है? हाँ, अगर हम प्रस्तावना को पढ़ते हैं तो हमको यह बात समझ में आता है पूरे संविधान में शुरू से लेकर आखिरी तक क्या है। सही बोल रहा हूं? पूरे के पूरे संविधान में क्या करने का प्रयास किया गया है, यह उस संविधान की प्रस्तावना को पढ़ने से समझ में आता है। सेम भूमिका में भी यही बात होता है, सेम भूमिका में भी यही बात होता है। भूमिका में पूरे के पूरा जो आप essaywriting कर रहे हो, इतना बड़ा आपने essaywriting किया, इसको छोटे से रूप में शुरुआत में कहना, यह भूमिका है, यह प्रस्तावना है कि मैं क्या लिखने वाला हूं अंदर में। महतारी वंदन योजना, अगर मैं सिर्फ भूमिका के बारे में बात करूं, भूमिका का शुरुआत थोड़ा और अच्छा भूमिका बांधकर भी कर सकते हैं, लेकिन डालने वाले क्या हो आप पूरे के पूरे प्रस्तावना में क्या लिखेंगे। आज वर्तमान में राज्य सरकार के द्वारा जो योजना चलाई जा रही है, जिनको महिलाओं को प्रति माह 1000 रुपया देने का बात चाह रहा है, इनसे महिलाएं सशक्त होंगी, महिलाओं का आर्थिक विकास होगा, महिलाओं को अपने आप में किसी नए कार्यों के लिए, या हम बात करेंगे कुटीर उद्योगों को बढ़ावा देने में मदद मिलेगा। लेकिन इसमें अभी ये ये चुनौतियां हैं, तो थोड़ा सा चुनौती को भी 2-3 पॉइंट को लिख दें। प्रीति, प्रीति सत्तात्मक समाज का होना, घर के धन पर पुरुष का नियंत्रण होना, अगर इन सब बातों का उचित ढंग से ध्यान रखा जाए, राज्य के बाहर रह रही महिलाओं के बारे में भी अगर सही आकलन किया जाए, उन तक भी इस योजनाओं को पहुंचाया जाए, तो निश्चित ही यह योजना, तो मेरे कहने का मतलब है इस पूरे बात में मैं अंदर जो जो बात लिख रहा हूं ना, उसका थोड़ा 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 कंटेंट को सामने में लिखना है। और यह मेरा विचार है कि कभी भी भूमिका को पहले नहीं लिखना चाहिए।
पहले कभी भी भूमिका को पहले नहीं लिखना चाहिए, पहले पूरे का पूरा आप विषय लिख लो, पूरे का पूरा मेन बॉडी लिख लो। जब हम पूरे का पूरा ये मेन बॉडी लिख लेंगे उसके बाद हमको कंटेंट मिल जाएगा, मैं कहां कहां पे क्या क्या पॉइंट डाला हुआ हूं। और उसके बाद वापस आओ, शुरुआत में आप पेज छोड़ दो, थोड़ा सा आधा पेज छोड़ दो, और आधा पेज जो आप छोड़े हुए हो ना उसको पूरा लिखने के बाद आके लिखो, एकदम बेहतरीन लिखाएगा। शुरुआत में प्रस्तावना कभी नहीं लिखना। आपके वैसे नियम से पैटर्न देखोगे तो आप पहला ही दिख रहे हैं, लेकिन उसको थोड़ी ना पता है कौन पहले नंबरिंग थोड़ा ना डाला है, टाइम थोड़ी ना लिखे उस, कौन पहले लिखा है कौन बाद में। सबसे बेहतरीन भूमिका आप लिखोगे। आप हम यहां नहीं लिखेंगे सीधा, हम पहले इसको लिख लेंगे, हाँ इसके लिए जगह छोड़ना पड़ेगा थोड़ा सा, और उसके बाद इस पूरे कहानी को आके वापस लिख दो आप। सबसे बेहतरीन भूमिका, बेहतरीन डेटा, बेहतरीन चुनौतियों के पॉइंट, आगे की राह और क्या किया जा सकता है, उन सब मुद्दे को हम वापस लाके रख देते हैं यहाँ पे। ये सबसे अच्छा, ये मेरा तरीका है। मेरे को ऐसा लगता है ऐसा करोगे। मैं जितना भी ऐसे लिखा हुआ हूं अभी बुक के लिए, सब में मैंने ऐसी की। सबसे पहले मैं मेन बॉडी बनाया, क्या है ये, वर्तमान स्थिति क्या है, क्या है मणिपुर हिंसा, वर्तमान स्थिति क्या है, मणिपुर हिंसा का कारण क्या है, इसे प्रभाव क्या पड़ रहा है, इसे प्रभाव क्या पड़ रहा है, बिल्कुल नकारात्मक ही प्रभाव पड़ोगे हिंसा, इससे प्रभाव क्या पड़ रहा है, इस हिंसा पे रोकने के लिए सरकारी प्रयास क्या किए गए हैं, सरकार के द्वारा क्या। अब जब सब पढ़ लिए उसमें से एक एक पॉइंट एक एक पॉइंट लिख लिख कर मैंने प्रस्तावना लिखा, जोरदार प्रस्तावना हमेशा। अभी आप और सीखेंगे, अभी तो मैं थोड़ा थोड़ा फॉर्मेट दे रहे हैं, जब हम एक एक ठो मुद्दे पर जब हम चर्चा करेंगे, मैं कंटेंट देते जाऊंगा और जब आपको बताऊंगा पूरा विषय लिखो उसके बाद इसको लिखो, तो आप खुद अपने आप लिख डालोगे। आप आपको ज़्यादा समय नहीं तो बहुत बच्चा क्या करता है पता है, सिर्फ इसी में समय लगा देता है, क्योंकि वो शुरुआत में उसको पता है कि इसको अच्छा लिखना है तो बहुत ज़्यादा समय उसमें दे दिया। अच्छा चलो अभी और भूमिका के बारे में चर्चा करूंगा। आखिरी में मैंने क्या बोला, इसमें क्या बोला मैं, निष्कर्ष। निष्कर्ष में आपके विचार, हमेशा निष्कर्ष का मीनिंग ये भी है, ऐसा रहेगा, ये देखो इतना सा निष्कर्ष, ऐसे ही रहता है फॉर्मेट, मेन बॉडी ऊपर प्रस्तावना, नीचे निष्कर्ष। निष्कर्ष में हमेशा रहता है आपके विचार, क्या कहता है इस घटना को लेकर आपका विचार, अबूझमाड़ के बारे में आपका क्या विचार है। ठीक है, वहां पे वहां के लोगों को समाज की मुख्य धारा से जोड़ा जाना जरूरी है, किंतु किंतु उनके सांस्कृतिक परंपराओं का भी ध्यान रखा जाना चाहिए। सांस्कृतिक परंपराओं के आधार पर ही वहां पे प्रशासनिक हस्तक्षेप को बढ़ावा देना चाहिए। देखो दोनों बात बोला मैंने कि प्रशासनिक हस्तक्षेप भी होना चाहिए, लेकिन उनकी परंपराओं का भी ध्यान रखना चाहिए। अबूझमाड़ के बारे में बात करेंगे, दोनों बात को रखोगे आप, आप किसी और बायस्ड नहीं होगे, आप कहीं पे फैसला नहीं सुनाओगे। आप बोलोगे सरकार जो कर रहा है बहुत जोरदार कर रहा है, बहुत जोरदार कर रहा है, लेकिन इसमें ऐसा और किया जा सकता है, मैं ऐसा सोच रहा हूं कि ऐसा हो सकता है, तब लगता है हाँ भाई आपका विचार होता है, आपके कुछ पॉइंट होते हैं। तो यहां पर आपके विचार, इसको कहा जाता है निष्कर्ष।
तो ये हमारा एक मेन बॉडी मैंने बता दिया, मेन लिखने का पैटर्न ये होता है। सबसे पहले मेरे पैटर्न में जाओगे, दिखेगा तो ऐसा, लेकिन पहले मेरे स्वयं का पैटर्न है ये। पहले ये लिखो, नंबर दो में ये लिखो, नंबर तीन में ये लिखो, इसी पैटर्न में। और अभी शुरुआत में दो तीन ऐसे जब मैं लिखवाऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि इस पैटर्न में अगर हम जाते हैं तो वो ज्यादा अच्छे से चलेगा। चलो भाई ये है। अब आते हैं थोड़ा सा बाकी चीजों में तो मैं डिस्कस करूंगा, इसमें हम मुद्दे में चर्चा करते हैं। ये देख लो भाई, आप बीच वाला हिस्सा इसको देखेंगे आप, यहां पे मैं लिखा हुआ हूं विषय। जो बीच का जो मेन बड़ा सा बॉडी बनता है उसमें आपके सिलेबस को पढ़िएगा, सिलेबस को पढ़िएगा तो सिलेबस में दो एकदम स्पेशल शब्द लिखा हुआ है, तीन शब्द लिखा हुआ है सिलेबस में। नंबर एक लिखा हुआ है वर्तमान स्थिति, शब्द ही लिखा है वर्तमान स्थिति। नंबर दो शब्द लिखा हुआ है उसका चुनौती, क्या लिखा हुआ है उसमें? चुनौती। यहां पे एक शब्द और याद रखेंगे, उसमें चुनौतियां। तीसरा है समाधान। ये तीन शब्दों को आपको याद रखना है। वैसे अगर मैं मेन बॉडी के बारे में अगर मैं बात कर रहा हूं तो सबसे पहले किसी भी घटना की पृष्ठभूमि लिखेंगे कि उसके पीछे की कहानी क्या है। चलो उदाहरण बताता हूं। एक घटना है जो इस साल आने वाला है, समान नागरिक संहिता, यूनिफॉर्म सिविल कोड, इस साल का एकदम हॉट टॉपिक राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय में आएगा। समान नागरिक संहिता जब मैं लिख रहा हूं, चर्चा तो आज चला है, लेकिन इसके पीछे की कहानी क्या है, इसकी पृष्ठभूमि क्या है कि कैसे 1835 में ब्रिटिशर्स ने पूरे देश में समान नागरिक संहिता लाना चाहा। एम ए रॉय ने कैसे सामाजिक ना, समान नागरिक संहिता का प्रावधान रखा, हमारे आर्टिकल 44 में उसको जगह दिया गया है। पंडित जवाहरलाल नेहरू और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने हिंदू कोड बिल, हिंदू उत्तराधिकारी बिल के माध्यम से पहले ही इस मुद्दे को ला चुका है, लेकिन उस समय यह प्रभाव सिर्फ हिंदुओं पर पड़ा, यह अन्य धर्मों पर इसको प्रभाव नहीं डाला गया, उनको शामिल नहीं किया गया। ये पृष्ठभूमि, आज जो ये घटना घट रहा है इसके पीछे की कहानी क्या है, अगर ऐसा कोई कहानी है तो उसमें क्या लिखोगे आप? पृष्ठभूमि। मणिपुर हिंसा, मणिपुर हिंसा का आपको पृष्ठभूमि लिखना है। अचानक से लड़ने भिड़ने नहीं पहुंच गए उन लोग, उसकी कहानी 1947 से है, संविधान निर्माण से उसकी कहानी है कि कैसे पहले वह अनुसूचित जनजाति का दर्जा था मतु, मतई समुदाय, लेकिन बाद में उनको उस दर्जे में शामिल नहीं किया गया, उनके शेड्यूल में शामिल नहीं किया गया, तब से वो नाराज चल रहे थे। सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया इनको शामिल करो, करो बोले तो उन लोग को भी लगा हमको क्यों नहीं कर रहे हो, बस मतई वाले भड़क गए। तो यह है पृष्ठभूमि। इस पूरी घटना को लेकर पहले ऑलरेडी क्या कहानी हुई है उसको आप जानते हो कि नहीं जानते हो।
एक देश एक चुनाव है अभी चर्चा। अगर एक देश एक चुनाव, वन नेशन वन इलेक्शन का मुद्दा चल रहा है तो बिल्कुल इसके पृष्ठभूमि क्या है? ऑलरेडी ऐसा चुनाव हो चुका है। 1952 का चुनाव, 1957, 1962 टिल 1967 पूरे देश में एक देश एक चुनाव ही चला है। बाद में आपको बताना पड़ेगा बहुत सारे विधानसभा समय से पहले भंग होने चले गया, लोकसभा का कार्यकाल पांच बार पांच साल के जगह में छह साल हो गया, लोकसभा का भी और भंग हो रहा है, राज्यसभा का भी, माफ करेंगे, विधानसभा का भी और भंग हो रहा है, इसके कारण सब आगे पीछे हो गया। अन्यथा इसकी कहानी पहले ही रची जा चुकी, पहले ऐसे चुनाव हो ही जा चुके हैं, तो ऐसा आप बोल ही नहीं सकते कि इस चुनाव कराने में कोई समस्या है। पहले संभव था जिस समय हमारे पास प्रशासनिक संरचना नहीं था, अगर पहले यह संभव था तो आज भी यह संभव हो सकता है। यह है पृष्ठभूमि। इसके बारे में क्या आप पिछला कहानी जानते हो? ये पृष्ठभूमि, हेडिंग डालो पृष्ठभूमि और लिखना शुरुआत करो। उसके बाद हम वर्तमान स्थिति में बात करेंगे। बिल्कुल क्या है वर्तमान स्थिति? One one nation one election. तो आप लिखेंगे पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में वन नेशन वन इलेक्शन के लिए लेकर समिति गठित की गई थी, जिन्होंने अपना रिपोर्ट दिया है। रिपोर्ट में ये ये बात बोला है कि पहले चरण में लोकसभा विधानसभा के चुनाव साथ में होने चाहिए। और सही मायने में बोलूं, ये सब अगर बोल रहा हूं नहीं समझ में आ रहा है, कृपया करके कल से मत आइएगा, क्योंकि मैं प्रदीप मिश्रा वाला भाषण नहीं दे रहा हूं यहां पे। समझ में आ रहा है? रियली जिसको नहीं समझ, कोई बुरी बात नहीं है, आपको और पढ़ाऊंगा मैं, बाद में पढ़ाऊंगा। लेकिन मैंने क्या बोला, मैं पूरा अगर ऐसे बात करूंगा तो पूरे सब साइड को गोल गोल घुमा के लाऊंगा एक जगह। तो आपको गोल गोल घूमने के लिए जहां जहां घुमाऊंगा ना, उस उस जगह के बारे में पता होना चाहिए। संविधान बोलूं संविधान पता होना चाहिए, आर्टिकल 44 बोला पता होना चाहिए, हाँ सर आर्टिकल 44 हम पढ़ें, तभी आप यहाँ ऐसे की क्लास में बैठ सकते हो। इसलिए मैंने बोल भी दिया था जुलाई से पहले वाले ही दिखे आप, कृपया करके, क्योंकि थोड़ा सा आपका बेसिक नॉलेज जरूरी है, नहीं तो आपको कुछ नहीं समझ में आएगा, मैं भाषणबाजी देते रह जाऊंगा, आपको नहीं समझ, क्योंकि ऐसे में डिस्कशन बहुत इंपॉर्टेंट। ये कोई एकदम सिलेबस नहीं है चलो सर आज बायोस्फीयर रिजर्व पढ़ा दो आज, समझ में आ रहा है? मैं बायोस्फीयर रिजर्व भी पढ़ा दूंगा और उसी समय मुद्रा का रेट भी गिरा दूंगा, दोनों साथ, दोनों घटना एक साथ हो जाएगा। फिर धीरे से तुमको यूनाइटेड नेशन में ले जाकर बैठा दूंगा, समझ में आ रहा है? उसके बाद वहां से महतारी वंदन योजना में एक हजार रुपया भी दिलवा दूंगा और सब एक ही साथ जुड़ेगा। ऐसे का मतलब वो होता है जहां हर मुद्दे एक जगह आ जाते हैं। ऐसे इसलिए आखिरी में पढ़ना चाहिए, जब हमारा सामान्य ज्ञान स्तर एक बन जाता है ना, उसके बाद पढ़ने का मजा है। खैर, वर्तमान स्थिति, जैसे मैंने अभी वन नेशन वन इलेक्शन बताया, वर्तमान स्थिति अभी क्या बनाया हुआ है हमारा, रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में क्या गठित की गई समिति। आज तक का रिपोर्ट आ गया है, अब तक की उन्होंने अपना रिपोर्ट भी दे दिया है। रिपोर्ट में क्या क्या बात बोला है, आवश्यकता क्या है, उसकी आवश्यकता क्या है, जो घटना हो रहा है, महतारी वंदन योजना की आवश्यकता क्या है, वन नेशन वन इलेक्शन की आवश्यकता क्या है, समान नागरिक संहिता की आवश्यकता क्या है, क्या है आवश्यकता, इसको कहा जाता है, इसकी जरूरत क्यों है। कोई भी योजना में आवश्यकता लिखोगे ही लिखोगे आप।
जो बोल रहा हूं समझ में आ रहा है? आवश्यकता क्या है लिखेंगे हम लोग, ये तीसरा मुद्दा। और पॉइंट वाइज ढूंढते जाओ दोस्त, क्या वहां आवश्यकता है। सरकारी खर्च में कमी लाना है, लाख करोड़ रुपए चुनाव में खर्च हो रहा है, उसमें हमको क्या लाना है, कमा, कमी लाना है। चुनावी चक्कर में आचार संहिता लगने के कारण बार-बार योजनाएं रुक जाती हैं, लगभग लगभग प्रशासनिक जो कार्य है उस पर प्रभाव पड़ता है। तो ऐसे बहुत सारे कार्य हैं जिस पर हमको रोक लगाना है, इसलिए इसकी आवश्यकता है। इसके प्रभाव क्या पड़ेगा, अगर आप दोनों ढूंढ पाए तो दोनों ढूंढ लो, सकारात्मक और नकारात्मक। जिस दिन आप ढूंढ लिए, सकारात्मक और नकारात्मक ढूंढ लिए, उस दिन तो दोस्त आप बहुत टैलेंटेड व्यक्ति हैं। महतारी वंदन योजना के सिर्फ सकारात्मक प्रभाव नहीं है, इसके नकारात्मक भी है, है कि नहीं है? बोलो ना, क्या है, क्या है महतारी वंदन योजना में नकारात्मक प्रभाव क्या है? हाँ बिल्कुल, यह एक प्रकार का पूंजीगत व्यय, माफ करेंगे राजस्व व्यय। समझ में आया किसी को? तो उस पर बोझ पड़ेगा, व्यय पर बोझ बढ़ेगा, ये एक बहुत बड़ा कारण है, क्योंकि एक प्रकार का कौन सा व्यय हमारा राजस्व है। दूसरा बताऊं, आगामी वर्षों में यह दूसरे दलों को अत्यधिक घोषणा के लिए प्रोत्साहित करेगा। किया कि नहीं किया? एक लाख। चलो खैर, जो बोल रहा हूं समझ में आया आप लोग को? ऐसे पॉइंट ढूंढना है और लास्ट में आपको बताना है आगे की राह, समाधान। डेफिनेटली कोई समस्या है तो क्या बताओगे आप? समाधान। और कोई योजना है तो भी समाधान बताओगे आप। महतारी वंदन योजना है, बिल्कुल आप कुछ और आगे की राह और क्या करना चाहिए सरकार को, और क्या करना चाहिए, राज्य की बाहर मजदूरी करने गए महिलाओं को भी इसका लाभ दिया जाना चाहिए। सही बोल रहा हूं? सरकारी तंत्र को या ऐसे दुर्गम क्षेत्र जहां पर ऐसे कार्ड नहीं बने हुए जिनका बैंक से, बैंक से अगर हम बात करेंगे वित्तीय समावेशन नहीं है तो वित्तीय समावेशन को बढ़ाना चाहिए। तो आप अपने सुझाव दोगे आगे की राह, सरकार को और किस बात को अपना लेना चाहिए और किस बात को अपनाना चाहिए। तो मेरे कहने का मतलब है हर मुद्दे में ये पांच आप सोच लो दिमाग में कि मैं जब लिखने जाऊंगा, अच्छा बराबर है, ऐसा नहीं बराबर इसको हेडिंग डालोगे आप ऐसा, और हेडिंग डालने के बाद यहां पे आप लिखना शुरू करोगे, आप बराबर हेडिंग डालोगे, पृष्ठभूमि, इस घटना की पृष्ठभूमि शुरू करो कहानी, इस घटना की वर्तमान स्थिति शुरू करो कहानी। कोई भी मुद्दे पर ऐसा बटवा, ऐसा जब बंटवारा कर लोगे ना तो आपको पांच पेज नहीं दिखेगा, आपको पांच पेज नहीं दिखेगा, वो छोटे-छोटे पार्ट में टूट जाता है। इससे उसमें हम लिखने वाले क्या हैं ये सब समझ में आ जाएगा। और इसीलिए मैंने बोला जब आप इतना कुछ, उसका कारण, उसका प्रभाव, उसके आगे की राह अगर आप ये ढूंढ पाए तो डेफिनेटली इन सब मुद्दों को समाहित करके किसमें ला देना है हमको, भूमिका में।
चलो मैं एक देश एक चुनाव का ना एक प्रस्तावना लिखता हूं। शुरुआत में तो मैं बताऊंगा भूमिका में चुनाव क्या होता है लोकतांत्रिक व्यवस्था में। भारत वह जहां पर चुनाव को एक त्यौहार के रूप में मनाया जाता है, ऐसा करके हम थोड़ा बहुत समा बांध देंगे। उसके बाद जब हम एक देश एक चुनाव के बारे में बताया जा चुका है तो थोड़ा सा लिख दे, उन्नीस सौ बावन से देश में आज़ादी के बाद पहला चुनाव एक देश एक चुनाव पर ही आधारित था, 1967 तक वो चलते रहा। किंतु यह आने के बाद एक देश एक चुनाव, अगर सम-, गठित समिति ने अपनी रिपोर्ट दी है और उनकी आवश्यकताओं को समझा जाए, जिसमें सरकारी खर्च पर बचत किया जाए, प्रशासनिक कार्यों में लेट लतीफी से बचा जाए, आचार संहिता से बचने के उपाय ढूंढे रहें और इनके सकारात्मक पहलुओं को ध्यान दिया जाए, इस क्षेत्र में नकारात्मक जो प्रभाव पड़ने वाले हैं कि चुनाव कराने में सुरक्षा तंत्र उतना सफल होना चाहिए, इन बातों का अगर ध्यान चला जाए तो निश्चित ही इस देश में, देश में एक देश एक चुनाव के क्रियान्वयन पर सफलता प्राप्त की जा सकती है या उसको सही तरीके से क्रियान्वयन किया जा सकता है। मैंने पूरी बातों को चार लाइन में लिख दिया प्रस्तावना में, और ये तब लिख पाओगे जब आप पहले क्या लिखोगे, आप अपने विषय सबके थोड़े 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 मुद्दे को लाओ। और प्रस्तावना का मतलब ही है मैं अंदर में क्या बोलने वाला हूँ, ये प्रस्तावना में अंदर में मैं आपको क्या बताने वाला हूँ। मैं ये बताने वाला हूँ कि उन्नीस सौ सड़सठ तक चुनाव हुआ था, ऐसा हुआ था। मैं बताने वाला हूं कि राष्ट्रपति कोविंद की अध्यक्षता में समिति गठित। मैं बताने वाला हूं कि इसमें समस्याएं आई, समस्या ये या इसकी आवश्यकता इस इस कारणों से पड़ी है। मैं बताने वाला हूं कि इससे क्या-क्या प्रभाव पड़ेगा, ये है प्रस्तावना। तो मेरे कहने का मतलब है मेरे आधार पर चलो, पहले विषय लिखो, फिर क्या लिखो आप, भूमिका। अच्छा, आखिरी में निष्कर्ष। आखिरी में क्या लिखेंगे, निष्कर्ष में कभी ये मत दे-, बोलना एक देश एक चुनाव लागू कर देना चाहिए या एक देश एक चुनाव बहुत बेकार है हम क्षेत्रीय लोगों को, या आप ये ना बोल दें कि तुरंत आप राजनीतिक प्रभाव ना दिखाएं वहां पे, ये लागू होना चाहिए लागू नहीं होना चाहिए। आपको बिल्कुल समझें, रामनाथ कोविंद जी की अध्यक्षता में जो समिति गठित की गई है उनके प्रतिवेदनों को ध्यान में रखते हुए, लोगों की सलाह लेते हुए, कानूनी तौर पर नियम बनाकर क्षेत्रीयता के प्रभाव को ध्यान में रखते हुए एक देश एक चुनाव की नीति को लागू किया जा सकता है। तो आपको दोनों बताना है, ध्यान में रखना है, समिति के आधार पर बात चलना है, मेरे आधार पर नहीं करना है, क्योंकि आपसे आधार पर वो नहीं चलेगा। तो आप अपना पूर्ण विचार कभी नहीं देना, आप पूरा छोड़ देना कमेटी के ऊपर या जो उससे संबंधित है उसके ऊपर छोड़ देना। तो ऐसे हम क्या लिखने वाले हैं, निष्कर्ष। तो मैंने ये बताया कि अगर हम बात कर रहे हैं, ये अलग-अलग मुद्दे हैं। पहला पार्ट भूमिका, विषय में ऐसे बात करेंगे, निष्कर्ष। जैसे कि अब यहां पर इस बात को समझे, मैंने यहां पर एक लाइन लिखा हुआ है, तीन मुद्दा लिखा हुआ है, विषय में महत्व लिखा, आवश्यकता लिखा, कारण लिखा, लिखा हुआ है ऐसा। अब इस बात को समझो, तीनों एक साथ नहीं आएगा। जैसे मणिपुर हिंसा, तो इन तीनों में से कौन सा टॉपिक लिखोगे आप? बात समझ में आया? अच्छा, मैं बोलता हूं एक देश एक चुनाव, पक्का? मैं बोलता हूं नारी शक्ति वंदन योजना, या आवश्यकता भी लिख सकते हो आप, योजना है तो क्या लिख सकते हो। अब ऐसा नहीं है मैं बोल रहा हूं कि मणिपुर हिंसा और आप लिखो सर तो आवश्यकता लिखे हुए हैं, है ना अखिलेश? मणिपुर हिंसा की आवश्यकता, ये लो। तो थोड़ा सा मैं समझूंगा 24-25 साल के बाद आपका दिमाग विकसित हुआ होगा, कुपोषण से आप लोग बाहर हुए होंगे, आप लोग उस कुपोषण से बाहर लाने में मेरा भी कुछ योगदान होगा, sparsh का कुछ योगदान होगा कि नहीं होगा? खैर चलो, तो मेरे बोलने का मतलब समझ रहे हैं, वहां वहां पर हम essaywriting करते करते और चीजों को समझेंगे, एक ही दिन में सब चीज को बताऊंगा, आप कंफ्यूज हो जाओगे। क्लियर है? ये फॉर्मेट लिखने का पैटर्न है, एक दो ऐसे मैं आपको समझाते चलूंगा तो और ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। चलो भाई, अगर हम essaywriting कर रहे हैं तो कुछ हमारे पास कंटेंट होना चाहिए जिसके आधार पर आप तैयारी करोगे। देखो प्रक्रिया बहुत लंबा है, आप में से बहुत बच्चे इस साल मेंस लिख नहीं रहे हैं, तो ये समझो इस साल में जो टॉपिक डिस्कस करूंगा उसको आप सिर्फ सीखोगे कि कैसे मुद्दे ढूंढे जाते हैं, आप प्रयोग करोगे उसको अगले साल, और अगले साल तक कुछ और टॉपिक मिल जाएगा आपके पास। अच्छा, अगर मैं बोल रहा हूं आवश्यक अध्ययन सामग्री, बिल्कुल ध्यान देना इसको, बहुत आव-, आवश्यक होता है ये। और आवश्यक अध्ययन सामग्री में सबसे पहला तो मैं हमेशा बोलूंगा समाचार पत्र, न्यूज़पेपर। अच्छा, जितने भी स्टूडेंट ऐसे हैं जो इस साल हम psc दिए नहीं निकले, उनके लिए तो और बहुत जोरदार, साल भर आप सिर्फ न्यूज़पेपर पढ़ो, रियली एक घंटा रोज पढ़ो उसको आप, बहुत अच्छा मौका है आपके पास। और एक घंटा आप न्यूज़पेपर पढ़ते पढ़ते अपना सिलेबस रिवाइज करो और शब्द संग्रह बनाओ अपने अंदर, शब्द संग्रह। और बड़े महंगे महंगे शब्द अगर आ गए, महंगे महंगे शब्द आ गए ना, तो उन शब्दों को ना बोला करो, बोला करो। जैसे कि वेतन, अभी हम खत्री सर और मैं डिस्कस कर रहे थे वेतन, लेकिन खत्री सर ने एक शब्द कहा, इन लोगों को सर वेतन बोलते हैं, इन लोग, इन लोगों को पारिश्रमिक बोलना चाहिए। क्या बोलना चाहिए? तो ऐसे कोई शब्द आए ना बढ़िया, तो ऐसे शब्दों का संग्रह बनाओ, शब्दकोश बनाओ, आप, आप अपने एक डिक्शनरी बनाओ, कहीं पे आप लिखते चलो कि शब्द क्या होता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट है समाचार, समाचार, आपका समाचार पत्र। समाचार पत्र में वैसे स्पेशली अगर आप बात करेंगे किसके लिए, ऐसे के लिए सबसे जोरदार है जनसत्ता। साकेत सर बीच बीच में डालते हैं जनसत्ता का पेज, इतना जबरदस्त ऐसे का कंटेंट है जिसकी कोई सीमा नहीं, बहुत बेहतरीन लिखा रहता है जनसत्ता। और वैसे ज्यादा अगर परेशान नहीं होना है तो आप पढ़ो दैनिक भास्कर भी पढ़ो। दैनिक भास्कर में हमेशा बोलता हूं अभिव्यक्ति नामक एक पेज होता है, जबरदस्त कंटेंट देता है। और जो पहले साल भर से यहाँ के छात्र हैं उनके लिए तो ये सब बहुत इंजॉय करने वाला टॉपिक है।
और अगर हम बात करेंगे इंग्लिश न्यूज़पेपर में आप पढ़ना चाहें तो क्या पढ़ सकते हैं आप? द हिंदू सबसे अच्छा है, सबसे अच्छा एडिटोरियल पार्ट उसी में रहता है, द हिंदू में आपको मिल जाएगा, दैनिक भास्कर में भी मिल जाता है। जनसत्ता मैं ये बोलूंगा पेपर मत मंगवाना, ज्यादा इसके लिए परेशान नहीं होना, वो जो पेपर डलता है उसको पढ़ना आप लोग। पत्रिका अगर पढ़ना है छत्तीसगढ़, खासकर छत्तीसगढ़ का टॉपिक स्टार्ट होने वाला है, और वो पत्रिका जिंदाबाद कौन सा हमारा, एकदम चाट डाला करो इसको। नालंदा परिसर में आपके दोस्त होंगे, आप होंगे, बढ़ते रहता है, एक कलेक्ट कर लो, दो चार अपने दोस्तों के लिए भी कलेक्ट करो, एक दो मेरे लिए भी ला लिया करो, और पढ़ा करो कौन सा, जनमन सबसे जोरदार। जो आपका सेकंड पार्ट है वो पूरा जनमन है, बाहर जाना ही नहीं आप, पूरा जनमन में ढूंढना ही नहीं कंटेंट। उसके बाद अगर मैं बात करता हूं ये जनमन पत्रिका और ये डेटा जो आर्थिक सर्वेक्षण आता है वो आप जरूर पढ़िएगा। डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बीच-बीच में मातृत्व मृत्यु दर क्या है, शिशु मृत्यु दर क्या है, स्वास्थ्य की स्थिति क्या है, जनजातियों को लेकर कौन सी योजनाएं चलाई जा रही है, इन सबको पढ़ना बहुत जरूरी है। करंट अफेयर आप जुड़े हुए हो, कंटेंट डलते रहता है, वो बहुत ही स्ट्रांग करेगा। अब कमेटी गठित हुआ रामनाथ कोविंद जी की अध्यक्षता में, कमेटी में कौन-कौन थे, उन्होंने कब रिपोर्ट दिया, रिपोर्ट में बेसिक कौन-कौन से मुद्दे हैं, सब करंट अफेयर में डले हुए हैं, तो आप अपडेट रहोगे आप। तो करंट अफेयर आप जरूर पढ़ो आप, और दो चार वेबसाइट को आप य-, आप जरूर कर लेना, जैसे डीपीआर छत्तीसगढ़ को कर लेना आप, सोशल मीडिया में प्रधानमंत्री कार्यालय, मुख्यमंत्री कार्यालय, इन सबको फॉलो किया करो, इंस्टाग्राम में फॉलो किया करो, फेसबुक में फॉलो किया करो। उसमें आप आज 10 मिनट समय दिए ना, अगले दिन वो खुद ही आके तुमको दिखाएगा, लो आ जाओ और मैं कंटेंट लेकर आया हूं। सही होता है ना, ऐसे ही होता है ना, जिसमें आप ज्यादा, जिसमें आप ज्यादा समय देते हो आपको ज्यादा दिखाता है। एक दिन आप बस उसी को पढ़ कर देखो, 5 मिनट टाइम दो, वो अगले बार आपको 6 ठो दिखा देगा, ये लो ये लो, मैं, मैं और हूं और हूं। इतना अच्छा है सोशल मीडिया, आज तो हर चीज शॉर्ट है जी। तो आप ऐसे थोड़े से गवर्नमेंट के जो कार्य हैं उसको फॉलो करना जरूर सीखें आप। जनसंपर्क का वेबसाइट चाहते हो तो पढ़ लेना, वैसे मेरे को पता ही नहीं पढ़ पाओगे इसको। ये डीपीआर छत्तीसगढ़ को फॉलो किया जाए और प्रधानमंत्री और छत्तीसगढ़ कार्यालय को सोशल मीडिया में फॉलो करो। इन सब के बगैर नहीं लिख पाओगे। अब तक जो आप सब्जेक्ट पढ़ रहे थे वो अलग चीज, सब्जेक्ट स्ट्रांग करना, ज्ञान को मजबूत करना वो अलग चीज, गहराई में जाना अलग चीज होता है। इन सब का समावेश यहां पर आपको मिलने वाला है। यही बात अगर मैं नए बच्चों को पढ़ाता जो अभी अभी 4 महीना 5 महीने हुए, उनको ज़्यादा समझ में नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि उनके लिए अभी सब्जेक्ट की लड़ाई ही बहुत बड़ी बात है। वो सब्जेक्ट को पहली बार समझ रहे हैं, ज़्यादा ज्ञान को नहीं जानते, तो उसके लिए वही तक है। उसका भी वक्त आएगा, एक साल बाद उनको भी ये सब बताऊंगा, सब समझेंगे। पेपर पढ़ने बोलूंगा, पेपर पढ़ेंगे। आप भी आज पेपर पढ़ रहे होगे, शुरुआत में हम कोई पेपर नहीं पढ़ते।
चलो भाई, ये तो एक चर्चा का विषय रहा। निबंध क्या है थोड़ा बहुत अगर मैं बोलूं, थोड़ा बहुत ही समझ लो, बहुत ज्यादा बात नहीं है। अभी पूरा चर्चा किया हूं कि एक पर्टिकुलर जो आपको जगह दिया जा रहा है उतने में उस मुद्दे के बारे में संपूर्ण विवरण कर देना, यह कहलाता है निबंध। निबंध का मतलब यही है, किसी भी मुद्दे के बारे में मैं सिर्फ बोला लैंडस्लाइड, चलो भाई एक बहुत बड़ा प्राकृतिक आपदा चल रहा है भारत देश में, लैंडस्लाइड, सही बोल रहा हूं? अच्छा अभी गर्मी है तो नहीं सुनाई दे रहा है, अभी बस जब जुलाई आने दो, पेपर में खाली एक ही मुद्दा लैंडस्लाइड। वो तो अच्छा हुआ कि हमारा एग्जाम ना जून में हो जाता है, अगर अगस्त वगस्त में होता ना तो गारंटी दे रहा हूं लैंडस्लाइड स्लाइड एक टॉपिक बन जाता, क्योंकि पेपर लिखने वाला भी पेपर पढ़ पढ़े रहता है ना, जो करंट में मुद्दे में चला रहता है उसी को लिख देता है वो, कोई भी रहे, चाहे मैं लिखूं चाहे आप लिखो। तो मेरे कहने का मतलब है किसी भी घटना के बारे में हर जानकारी बताना। जैसे अभी मैंने बताया उसका पृष्ठभूमि बताओ, उस मुद्दे को लेकर वर्तमान स्थिति क्या है ये बताओ, इसकी आवश्यकता क्या है या इसका कारण क्या है ये आप बताओगे, इससे प्रभाव क्या पड़ेगा ये बताओगे। लेकिन इस योजना को क्रियान्वयन करने में कोई चुनौती भी आएगा, महतारी वंदन योजना को लागू करने में चुनौतियां क्या है, आखिरी में आगे की राह सरकार को और क्या करना चाहिए, ये ये और अपना लेना चाहिए, तो आगे की राह। तो ये कहने का मतलब है संपूर्ण मुद्दों को कह देना, जितना बड़ा जगह दिया है वो कहलाता है निबंध। निबंध का मतलब ही यही होता है। अच्छा चलो भाई, अगर मैं ये बात बोल रहा हूं वही है आपका लिमिटेड बात करना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। essaywriting करोगे, मेरे को लगता है इन सब पूरी कहानी में मेरे का विचार है, मेरे क्या लगता है सबसे है मानक भाषा, स्टैंडर्ड लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट। जैसे मैंने अभी बताया ना, आप वेतन लिखोगे बगल वाला पारिश्रमिक लिख दिया, उतने में ही बहुत फर्क पड़ जाएगा, बहुत फर्क पड़ जाएगा। भाषा प्रवाह वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और ये आएगा पेपर पढ़ने से। शब्द संग्रह बनाया करो, एकदम महंगे महंगे जो हिंदी शब्द हैं या महंगे महंगे जो इंग्लिश के शब्द है उसका एक डिक्शनरी बना लो आप, तीन चार पेज लिख के रखे रहो, और वही वही शब्द ऐसे में भी काम आएगा। और मस्त ना उसको रोज पढ़ा करो, रोज पढ़ने से क्या होगा, वो हमारे भाषा में आ जाएगा और एक दूसरे के बात करने में अडॉप्ट भी कर लिया करो। तो मेरे कहने का मतलब है भाषा बहुत है, संतुलन बहुत इंपॉर्टेंट है, संतुलन बैलेंस ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर बनता है। संतुलन का मतलब क्या होता है, जैसे अभी मैं अलग-अलग बंटवारा कर रहा था, पहले मैं क्या लिख रहा था पृष्ठभूमि, फिर क्या लिखा मैं वह। अब ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक टॉपिक को इतना बड़ा लिखा हूं और दूसरे टॉपिक को मैं इतना बड़ा बना दिया, फिर अगला टॉपिक में इतना बड़ा बना दिया, फिर अगला टॉपिक इतना बड़ा है, ऐसा नहीं होता है। इसके बीच में संतुलन होना चाहिए। थोड़े बहुत चलते हैं, अगर हम इसको थोड़ा बहुत ये लिख दिए, थोड़ा बहुत इसको बड़ा बना दिए, थोड़ा बहुत इसको छोटा बना दिए, ये चलता है, ये चलता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है ऐसे असंतुलन नहीं होना चाहिए। अच्छा, संतुलन का मतलब ये होता है कि आपको एक प्रॉपर फॉर्मेट होना चाहिए। जैसे मैंने बताया पहले पृष्ठभूमि लिखेंगे, अब ये नहीं सीधा इसमें चुनौती क्या होना है, मातृत्व वंदना योजना में चुनौती क्या आ रही है, छत्तीसगढ़ की भौगोलिक परिस्थिति, दुर्गम क्षेत्र में, पहाड़ी क्षेत्र में रहने वाले महिलाओं का वित्तीय समावेशन नहीं होना, बैंकिंग सुविधाओं से नहीं होना, डीबीटी नहीं होना, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर नहीं होना, तो सीधा चुनौती नहीं लिखना है जी पहले। तो संतुलन बहुत जरूरी है। संतुलन मतलब होता है मैं पहले क्या लिखूंगा, इसीलिए मैं समझा भी दिया हूं। और एक महीने का निबंध का क्लास अटेंड करोगे, अपने आप आप लेखक बन जाओगे, कोई बड़ी बात नहीं है। ऐसे भी मैं आपको कंटेंट नहीं, मेरा विश्वास होता है कंटेंट देने के बजाय आप कंटेंट कैसे पैदा करो ये सीखो आप, मैं उसमें पॉइंट कैसे बनाऊं ये सीखना है अपने को। तो मेरे कहने का मतलब है हमको एक संतुलन, भाषा कैसे सीखना है मैं बताया आपको। आप निबंध का कॉपी पकड़े हुए हो, आप जब भी न्यूज़पेपर पढ़ोगे कोई पॉइंट मिलेगा, पीछे शब्द संग्रह बना लो। संतुलन मैं आपको सिखाते चलूंगा, आप आगे पीछे करोगे, कम ज़्यादा करोगे, कम करोगे तो मैं ज़्यादा करना सिखाऊंगा, आप ज़्यादा करोगे तो मैं आपको कम करना सिखाऊंगा, दोनों चीज़ आपको सिखाते चलूंगा। संपूर्णता होना चाहिए, वही मैं बताया, संपूर्ण सभी पहलुओं पर क्या होना चाहिए, चर्चा। सकारात्मक और नकारात्मक पृष्ठभूमि है, वर्तमान स्थिति है, इसका प्रभाव क्या पड़ेगा, इसमें चुनौती क्या आना चाहिए, आगे क्या करना चाहिए, हर पहलुओं पर चर्चा करना है। ये नहीं बस लिखना शुरू कर दिए, जो मन आ रहा है लिख रहे हैं। इसीलिए बराबर बंटवारा कर दिया मैं, शुरुआत में ही बंटवारा करके बताया कि हम बंटवारा करने के बाद क्रमबद्धता जो सीक्वेंस आपको याद रखना है। जब हम संतुलन मेंटेन करेंगे तो वैसी क्रम को भी हम मेंटेन करते हुए चलेंगे। चलो भाई, इसके बाद अगर मैं बात करता हूं थोड़ा बहुत, अभी मैंने जो बताया थोड़ा सा आप सुनना भूमिका के बारे में कल से, क्योंकि मैं ऐसे ही सिखाऊंगा। ये भूमिका का सबसे इंपॉर्टेंट है, मैं बार बार बोल रहा हूं, आपको 50 में से 35 मिलेगा या आपको 40 मिलेगा, एक्चुअल में ये शुरुआत में ही डिसाइड हो जाता है, शुरुआत में ही डिसाइड हो जाता है। और किसी का ऐसे पढ़ने का समय नहीं, नहीं तो आपका कॉपी ना 6 महीने चेक नहीं हो पाए। भूमिका शुरुआत में जब हम कोई प्रस्तावना को लिखना शुरुआत करते हैं, जो पहला पार्ट होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, और हमारा स्टार्ट होगा भूमिका से प्रारंभ होता है। और जब भी हम भूमिका स्टार्ट करेंगे तो उसके 3 पार्ट और बना लो कि हम सबसे पहले कविता के माध्यम से कहानी स्टार्ट करेंगे। किसके माध्यम से? श्लोक। कुछ स्लोगन आपको लिखना है, और स्लोगन कैसे लिखना है, कविता कैसे लिखना है, कोई भी मुद्दा, महतारी वंदन योजना, तो महतारी को लेकर, महिलाओं को लेकर हमको एक श्लोक चाहिए। बात समझ में आ रहा है? अगर आप लेखक हैं, कवि हैं, कवित्री हैं तो तुरंत लिख पाओगे, नहीं है तो कोई बात नहीं। मुद्दे हार्डली 15 ठो है। कितने ठो मुद्दे हैं? और 15 ठो कविता याद कर लो आप, घर में बैठकर 15 ठो कविता याद कर लो, या ज्यादा से ज्यादा 20 ठो कविता कर सकते हैं याद। बहुत या कविता याद किए यार, किसका किसका कविता याद नहीं किए? महादेवी वर्मा, दिनकर, पांडे, शुक्ला, तिवारी, ऐसे तो होते थे पहले। तो मेरे कहने वाला किसका याद नहीं किया हम लोग? अगर हम इन सब का अगर याद कर रहे हैं तो सबसे पहले हम एक कविता लिखें, सबसे पहले स्लोगन से स्टार्ट किया जाता है। और खासकर आपको यहां का पैटर्न बता रहा हूं जहां मार्क्स मिल रहे हैं।
अगर मैं बात कर रहा हूं एक कविता के बारे में तो आप पार्ट डिसाइड कर लेता हूं। चलो एक कविता के बारे में बात किया तो इन कविता में मुद्दे बता देता हूं और कल कविता याद करके आना है आप लोगों को। सबसे पहला काम, अच्छा कविता को बंटवारा कर लेते हैं। सबसे पहले आपके विषय रहेगा हमेशा दुर्बल वर्ग। हमेशा बोलता हूं, हमेशा ध्यान किसका रहना है? दुर्बल। कौन है दुर्बल? कौन है दुर्बल? इतने दिन में समझ में आया कि नहीं आया? महिला, बच्चे, एसटी, एससी, इसको लेकर तो याद ही कर डालो। स्लोगन हो जाएगा याद, करना पड़ेगा, पूछ नहीं रहा हूं, इतना कल याद करके आना है। पहले कविता, कल हमारा क्लास कविता से स्टार्ट होगा। अच्छा, सब अपना अपना कविता, ऐसे नहीं एक जन लिखकर वो ग्रुप जिसमें चंद्राकर सर और राठौर सर नहीं है वो वाले ग्रुप में डाल कर लो, सब जन लिख लो कॉपी में, नहीं तो ऐसे दिखता है सबका कॉपी चेक कराने आते हैं। तो, तो मेरे कहने का मतलब है ऐसा वाला स्लोगन नहीं होना चाहिए, सबका अपना स्लोगन। हाँ, वो बात अलग है, आप खुद से लिखो, कहां से लिखो, कॉपी करो, कोई मतलब नहीं। हाँ, उस स्लोगन को अगर विवेकानंद ने बोला है, गांधी जी ने बोला है तो और जबरदस्त बात है भाई। मदर टेरेसा जी ने बोला है और अच्छी बात है, नीचे में लिख लो मदर टेरेसा जी ने ऐसा कहा था, और प्रभाव बढ़ता है उनके अनुसार। चलो भाई, तो ये हो गया दुर्बल वर्ग। अगला हम बात करते हैं, एक मुद्दा हो जाता है हमारा पर्यावरण। क्या हो जाता है हमारा? पर्यावरण। पर्यावरण में आप जल के बारे में ज्यादा आता है, वायु प्रदूषण को लेकर आपको प्रश्न पूछा जा सकता है। जल वायु को लेकर एक प्रश्न आता है। जल एक बहुत बड़ा समस्या है, जल संकट, तो जल वाला तो आप जल की आवश्यकता को लेकर एक स्लोगन आपको जरूर याद रखना है। हाँ, और बोलो पर्यावरण। अगर आप बात करेंगे वनों को लेकर, आप एक याद रखेंगे वनों को लेकर, भाई जंगल है, जंगल की आवश्यकता क्या है, जंगलों से हमारा जीवन, तो सीधा जो चीज है उसका तैयारी अभी से होगा। एग्जाम हॉल में सिर्फ परफॉर्म होता है, उस बैठने से पहले पूरी तैयारी होनी चाहिए। हाँ, ये आएगा तो ये वाला स्लोगन चिपका देंगे, जल का आएगा जल का हम मुद्दा लिख देंगे, पर्यावरण से संबंधित। और अगर आपको मिलता है तो और दो चार पॉइंट आप लिख लेना पर्यावरण से संबंधित। तो ये हम पर्यावरण से संबंधित एक मुद्दा आ गया हमारा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आजकल भाई प्रौद्योगिकी बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रौद्योगिकी, प्रौद्योगिकी बहुत ज्यादा चर्चा में है आजकल। प्रौद्योगिकी से एक ठो आना जरूरी है। प्रौद्योगिकी में आप कुछ कुछ को आप याद रखना, जैसे अंतरिक्ष से लेकर आप थोड़ा बहुत लीक याद रख लेना, अंतरिक्ष को लेकर, तकनीक को लेकर कुछ बात याद रख लेना कि तकनीक के आधार पर किस प्रकार देशों में विकास को नापा जा रहा है। तो तकनीक कभी मंगल ग्रह के बारे में, कभी चंद्रयान थ्री के बारे में, अंतरिक्ष कार्यक्रम के बारे में, इसरो की भूमिका के बारे में कोई भी प्रश्न आ सकता है। तो मेरे कहने का मतलब प्रौद्योगिकी से रिलेटेड भी हम बात कर लेंगे। ये हम हो गया। अगर हम बात करेंगे थोड़ा सा, थोड़ा सा भारत को लेकर आप एक कविता जरूर याद रखेंगे, स्लोगन।
क्योंकि हम भारत को चीन से हम तुलना करते हैं, हम भारत का अंतरिक्ष में भूमिका देखते हैं, हम जी ट्वेंटी में भारत की भूमिका देखते हैं, भारत का वर्चस्व कैसे बढ़ रहा है इसके बारे में बात करते हैं। तो मेरे कहने का मतलब है भारतीयता को लेकर, राष्ट्रीयता को लेकर, भारत के मान सम्मान को लेकर, भारत के नेतृत्व को लेकर एक स्लोगन तो आप जरूर याद रखें जगह, और पर्टिकुलर ना किसी स्थान को लेकर एक कविता याद रखना, कोई भी स्थान, जैसे अबूझमाड़, उसको लेकर कविता बना दो, और जब वो हटा पता चला महानदी बेसिन आ गया, तो उस कविता में वैसा ही होगा, सिर्फ जगह बदलेगा। पर्टिकुलर एक स्लोगन है, वो बोला मैकल पर्वत श्रेणी, क्या बोला वो? अब अबूझमाड़ के जगह में क्या दिया वो? मैं। कविता सेम रहेगा, कविता सेम रहेगा, परेशान नहीं होना है। अगर कविता में अबूझमाड़ लिखा है तो आप क्या लिख देना है उसमें? अगर बस्तर का अबूझमाड़ को लेकर कविता है तो मैदान का मैकल लिख देना है, बस्तर का अबूझमाड़ तो मैदान का मैकल, ऐसा करके कविता बने। पैटर्न एक है, परेशान नहीं होना, अरे इसमें क्या कविता लिखूं, बच्चा पंद्रह मिनट सिर्फ कविता सोचने में लगा दिया, अच्छा बनाने में लगा दिया, अरे बनाना थोड़ी ना है जी, जो दूसरे का है उसको कॉपी पेस्ट करके चिपकाओ ना, दिमाग लगाने में आप, उनको थोड़ी ना पता है तुम किसके लिए याद किए थे और इसको बदल दिए। अब ऐसा गलती तो मेरे ख्याल से मैं उम्मीद करता हूं नहीं करोगे कि अबूझमाड़ और बस्तर लिख कर काट कर भारत और ये स्थान के बारे में ऐसा लगे। तो मुद्दे को हम थोड़ा-थोड़ा क्या करेंगे, बंटवारा करेंगे, और धीरे-धीरे हम ऐसा रहते रहते, अच्छा यहां पर पर्यावरण और प्रौद्योगिकी के बारे में बात किया, ऊर्जा, ऊर्जा को लेकर जरूर लिखना, ऊर्जा संरक्षण, सौर ऊर्जा, नवीनीकरण ऊर्जा, ये बहुत बड़ा टॉपिक बना हुआ है अभी। तो ऊर्जा को लेकर भी आप एक बढ़िया ऊर्जा के आधार पर कैसे एक चालक शक्ति होता है, पृथ्वी को चलाने में किससे कैसी इसकी भूमिका है, इसको लेकर। तो कल आपका पूरे का पूरा चर्चा किसमें रहेगा हमारा, कविता। हम कल कविता ही पढ़ने वाले हैं, कविता सुनने वाले हैं एक दूसरे से, समझ रहे हैं ना। अब बर्थडे कार्यक्रम में और शिक्षक क्या होता है, टीचर्स डे में तो बहुत कविता सुनाए, प्यार मोहब्बत का तो हद मचा देते हो तुम लोग। हाँ, तुम ही लोगों ने किया है, हम तो हंसी मजाक कर रहे थे, ऐसा लगता है तुम्हारे दर्दों को देख। तो भाई कल ये वाला दर्द देखेंगे आप, ठीक है। तो आप इसका तैयारी करके आएंगे आप, बात समझ में आ रहा है। चलो भाई, तो ये हमारा एक हो गया कविता का तैयारी या कथन। हमेशा कभी ना कोई कथन किसने कहा था, ये हमारा एक कथन रहेगा। अच्छा थोड़ा सा ना, एक मुद्दा और लिख लेना, ग्राम, किसको लेकर, ग्राम को लेकर। ग्रामीण को, ग्रामीण विकास एक मुद्दा बना रहता है और ये पूछा जाता है ग्रामीण विकास किस प्रकार हमारा मुद्दा बनता है, तो ग्रामों को लेकर एक। अच्छा एक मुद्दा ना आप हिंसा को लेकर भी पढ़ लेना, हिंसा, क्योंकि अभी लगातार हिंसा, या इसी में लिख देता हूं युद्ध, क्या लिख देता हूं, युद्ध। रूस यूक्रेन युद्ध मुद्दा बना पड़ा। अगर मैं बात करूंगा तो मणिपुर हिंसा मुद्दा बना पड़ा।
या अभी हम बात करें इजराइल फिलिस्तीन हमास का एक मुद्दा बना, तो ये लड़ाई झगड़ा हिंसा जो होता है समाज को पीछे धकेलता है, तो ये समस्याओं को लेकर प्रश्न पूछे जाते हैं। तो थोड़ा सा इस मुद्दे को भी आप याद रखेंगे, हिंसा को लेकर भी। और कुछ जो छूट गए हैं आगे हम लोग मुद्दे में डिस्कस करेंगे तो हम इसको बनेंगे। और अगर आप चाहो तो एक मुद्दा और है जो आजकल चर्चा में है, तो एक लिख देना कानून। कानून में ही संविधान भी कवर हो जाएगा। कानून जैसे समान नागरिक संहिता एक कानून के बारे में बात कर रहा है, तो थोड़ा सा ऐसे ऐसे कुछ चीज़ों को लेकर आप याद रखना है। चलो भाई, तो अब इसको मैं हटा रहा हूं, मैं उम्मीद करता हूं नोट कर लिए होंगे, तो इतने को आप लिख कर आएंगे, ठीक, अपने अपने शब्दों में बढ़िया अच्छा अच्छा कहानी लिखेंगे आप। अच्छा चलो भाई, वैसे आप चाहो तो आप कविता में जब आप भूमिका में लिख रहे हैं तो उदाहरण या कहानी पूछकर भी लिख सकते हो आप, कहानी भी लिख सकते हो आप, कोई कहानी सुना सकते हो। जैसे महतारी वंदन योजना में आप एक छोटा सा कोई भी कहानी लिख दिए और किसी का भी नाम लिख दिए। एक इस नामक फलाना नामक गांव में एक फलाना नामक महिला रहती थी, आर्थिक रूप से कमजोर थी, घर में कोई समाऊ कमाऊ सदस्य नहीं था। आप उसमें कहानी में जोड़कर लिख सकते हो। वो अपने को बच्चे को पढ़ाना चाह रही थी, उसकी दो बेटी थी, उसको पढ़ाना चाह रही थी, लेकिन वो नहीं पढ़ाए पाने के कारण, नहीं पढ़ाने के वो स्कूल नहीं भेज पाई, इस कारण बच्चों को आर्थिक शिक्षा, बच्चों को शिक्षा नहीं मिल पाया और वह परिवार गरीबी के दुष्चक्र में ही रह गया। मैंने नाम भी लिख दिया, मैंने कहानी भी लिख दिया और ये बता दिया कि महतारी वंदन योजना में अब यही महिला कैसे अपने बच्चों को अब पढ़ाने वाली है। तो आप चाहो तो एक छोटा सा कहानी, पाँच छह लाइन का एक कहानी भी लिख सकते हो। और आखिरी में, आखिरी में हमेशा भूमिका में अच्छी बात यह होती है कि प्रश्न पूछकर, और यही जब कहानी हम लिखेंगे तो यहीं पर मैंने बताया ना, वो प्रस्तावना वाला रूप लिखने वाले हैं। भूमिका में प्रस्तावना वाला, इसी के बाद वो प्रस्तावना वाला रूप लिखेंगे जिसमें हम अंदर में क्या-क्या बात बोलने वाले हैं इसके बारे में लिखेंगे। और लास्ट में चलो आइए जानते हैं कि किस प्रकार या क्या या समान नागरिक संहिता भारतीय कानून को सुदृढ़ कर पाएगा, समाज को व्यवस्थित कर पाएगा। ऐसे क्वेश्चन पूछ दिए, आप ही क्वेश्चन पूछ दिए, क्या यह कर पाएगा? तो यह बताता है कि आगे अब हम इस मुद्दे पर क्या करने वाले हैं, चर्च। तो अगर आप ऐसे आखिरी में थोड़े प्रश्न पूछ दिए तो और मजेदार हो जाता है। अब ऐसा नहीं बोल रहा हूं प्रश्न पूछने बोला, इसका मतलब चारों में मत पूछते रहना। जो सिखा रहा हूं समझ रहे हैं, हर काम को एक ही जगह अप्लाई नहीं कर देना है। कहीं पे कहानी लिख दिए, कहीं पर आप कविता लिख दिए, प्रस्तावना तो मेन बॉडी से उठाकर लिखना ही लिखना है, कहीं पर प्रश्न से समाप्त कर दिए, कहीं पर सिंपल आप समाप्त कर दिए। हर चीजों को अलग-अलग, क्योंकि चारों को एक ही आदमी चेक कर रहा है, एक ही आदमी चेक कर रहा है, इसका मतलब वो देखेगा भैया इसका तो हर चीज एकदम सेट है, एकदम फॉर्मेट सेट है, बस आके यही यही बात को लिख दिया। तो थोड़ा सा वेरिएशन भी वो मांगेगा आपसे। वेरिएशन कैसे करना है चारों में वो मैं सिखाऊंगा आपको। ऐसा नहीं है फॉर्मेट दिया हो तो इसी फॉर्मेट में चारों के अप्लाई नहीं करना है, चारों में, क्योंकि वो चारों को एक साथ पढ़ने वाला है।
चारों को वो एक साथ पढ़ने वाला है। तो ये भूमिका जब हम लिखना शुरुआत करेंगे, हमेशा सोचना है कविता में क्या लिखने वाला हूँ या कोई कहानी में क्या लिखने वाला हूँ। प्रस्तावना के लिए चार लाइन छोड़ेंगे, बाद में हम कवर करेंगे, और जब भी छोड़े रहेंगे तो आखिरी में किससे कहानी शुरुआत करेंगे हम लोग, प्रश्न पर। तो ये आपको याद रखना है भूमिका। विषय में थोड़े देर पहले चर्चा कर लिया कि विषय में मुद्दे क्या-क्या रहेंगे। जैसे मैंने बोला पृष्ठभूमि रहेगा, वर्तमान स्थिति के बारे में बात किया, और लास्ट में अगर इसमें मैं चर्चा करता हूं निष्कर्ष। निष्कर्ष में हमेशा अच्छे मुद्दों को लेकर, किसी महापुरुषों के विचार को लेकर, कि जैसे अगर मणिपुर हिंसा बोल रहे हैं और यहां पर अगर हम महात्मा गांधी के विचार को ना लिखें तो मेरे को लगता है वो ऐसे हमारा इनकम्प्लीट, क्योंकि जब भी गांधी जी को याद किया जाता है अहिंसा के नाम पे याद किया जाता है। सही बोल रहे हैं आप? तो मेरे को लगता है कि आखिरी में अंत करने से पहले गांधी जी का कुछ शब्द जरूर लिखें। अहिंसा धर्म का एकमात्र रास्ता है, धर्म पालन का एकमात्र रास्ता है, महात्मा गांधी, ऐसा लिख दिया। मेरे को नहीं पता ऐसा बोले थे कि नहीं बोले थे। <laughs> वहां पर अब इतना सोचते तो ही ना रखोगे, लेकिन ऐसा ही तो बोले रहोगे ना। हाँ, मैं जो बोल रहा हूं समझ में आ रहा है, ऐसे ही तो बोले रहोगे ना, थोड़ा सा आगे पीछे रहेगा। अच्छा, कौन सा बहुत बड़ा ज्ञानी आदमी है जो चेक कर रहा है उसको कि सब का पूरा लोडेड है उसके ऊपर, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से थोड़ी ना चेक होने वाला है हमारा कॉपी, जिसमें जो गलत पॉइंट है वो तुरंत तुरंत चेक हो जाएगा। वो भी इंसान है। हाँ भाई, अहिंसा की बात बोल रहे हैं तो गांधी जी अहिंसा के बारे में ही बात करेंगे, नारी सम्मान के बारे में ही बात करेंगे, अनुसूचित जा-, जाति और जनजाति हरिजन उत्थान के बारे में ही बात करेंगे गांधी जी। जब महिलाओं के बारे में बात किया जाए, अनुसूचित जाति जनजाति के बारे में बात किया जाए, कुटीर उद्योग के बारे में बात किया जाए, तो बिल्कुल ये सब विचार किसके? गांधी जी के हैं। आपने तो दर्शन पढ़ा ही है, दर्शन में उनके विचार आप समझे ही हैं। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि आप हमेशा किसी महापुरुषों के कथन अगर आपको है, प-, पता है, उससे आप जोड़ पाए तो बहुत जोरदार हो जाएगा निष्कर्ष। और हमेशा कैसा होना चाहिए, थोड़ा सा क्या रहना चाहिए, सकल। हर चीज अच्छा है, हर चीज अच्छा है। महतारी वंदन योजना, अब ऐसा नहीं है पुरुष हो आप, अ, कांग्रेसी हो तो बुरा मानते हुए नहीं लिख देना है। ऐसे, ऐसी योजनाओं से जबरदस्ती का राजस्व भार पड़ने वाला है, सरकार को इस पर एक बार और विचार करना चाहिए। ऐसे योजनाओं में फिजूल खर्च से बचना चाहिए। अब आप पुरुष हो, आप कांग्रेसी हो, इस भाव से नहीं लिखना है, समझ में आ रहा है? और लि-, जिन लोगों को नहीं पता रहता है ना, वो पूरा अपना बात, अपना भाव निकाल के रख देता है वहीं पे, ये लो मैं ऐसा सोचता हूं इसके बारे में, वो भी वैसी नंबर निकाल के रख देता है, ये ले रख।
तो आपको कहीं पे बायस्ड नहीं होना है। हर चीज अच्छा है, सरकार का हर चीज अच्छा है, आप बुराई कर ही नहीं सकते। आप अगर सरकार ने लाया, सरकार कौन है जी, पूरे देश के द्वारा चुने हुए लोग हैं वो, अगर वो लेकर आ रहे हैं मतलब अच्छा ही होगा। आपने ही उनको बोला था, आपने ही उनको डिसीजन लेने के लिए बोला है, तो उसका हर डिसीजन अच्छा है। हाँ, उसमें आप थोड़े विचार रख सकते हो। तो हमेशा एक आशावादी सोच के साथ आपको अपने पॉइंट रखने होंगे। क्लियर है? ऐसा हमको पढ़ना है और कुछ बात में आखिरी में देखेंगे, लिखते लिखते बताऊंगा कि इसमें भी आप लास्ट में कुछ क्वेश्चन टाइप का आप पूछ सकते हो। चलो भाई, अब थोड़ा बहुत आज तो मैं आप लोग को फॉर्मेट ही दे रहा था और फॉर्मेट देते देते ये हम चर्चा किए और मैंने बोला अभी जस्ट आपको दिखाया कि पिछले समय एक प्रश्न आया था और ये पूरा वो पूछा गया था आपका ऐसे में आपके राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय में चार मुद्दे पूछे गए थे। जी ट्वेंटी के बारे में लिखने के लिए बोला गया, इंडियन प्रीमियम, प्रीमियर लीग के बारे में पूछा गया, फाइव जी नेटवर्क के बारे में बोला गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बोला गया। अच्छा, यहां पर जब हम लिखेंगे तो एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे बाकी में तो ठीक है, यहां पे स्पेशली क्या लिखा हुआ है, यहां पर क्या लिखा हुआ है, तो पूरा एक पेज सिर्फ प्रभाव जाएगा। क्यों जाएगा समझ में आ रहा है? क्योंकि वो सुनना ही चाह रहा है। मेरे को क्या बताना, प्रभाव। बाकी भी बताएंगे, इसमें समस्या क्या आएगा, सब आएगा, लेकिन इससे प्रभाव और प्रभाव जबरदस्त, इसी में समय लगाओ आप। इसके दोनों प्रभाव हैं, सकारात्मक भी है और खैर मैं कुछ और बताना चाह रहा था लेकिन आपको थोड़ा सा बता दिया प्रश्न देख कि प्रश्न को ध्यान से पढ़ो और एग्जैक्टली वो सुनना क्या चाह रहा है वो सुनाओ। और यह सब मुद्दे पर तो हम अपने हिसाब से लिखेंगे क्योंकि उन्होंने बोला नहीं स्पेशली मेरे किसको ज्यादा सुनाना। अच्छा चलो भाई, ये आया एक स्टूडेंट का कॉपी है और उस स्टूडेंट ने जी ट्वेंटी के बारे में ऐसा लिखा। जी ट्वेंटी बढ़िया अच्छे से हेडिंग डाल दिया। ध्यान रखना है हेडिंग में वो जो लिखा है वैसा ही आप लिखोगे। अब आप जी ट्वेंटी ऐसा लिखा हुआ है या दूसरे पैटर्न में आपको नहीं लिख देना है, आपको जी ट्वेंटी जैसा वो लिखा रहेगा वैसा ही लिख। इन्होंने बोला इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल, तो आप ऐसा ही लिखोगे। आप वो जैसा लिखा है और आप हिंदी मीडियम में शुरुआत कर रहे हो तो वैसा ही लिखो, जी ट्वेंटी जी ट्वेंटी। आप हिंदी मीडियम में लिख रहे हो तो जी ट्वेंटी नीचे वाले को नहीं लिखना है, आपको बताना है आप किस में लिखने वाले हो, आप हिंदी में। अच्छा चलो भाई, यहां पर अगर हम बात करते हैं तो इन्होंने ऐसा कुछ लिखा, इन्होंने ऐसा कुछ लिखा, ये देखो विचार, भारत को जी ट्वेंटी की अध्यक्षता विश्व में एकता की सार्वभौमिक भावना को बल देगी। या और दूसरा लाइन बोल सकते हैं, महात्मा गांधी सबसे बड़े इस सिद्धांत के वादी थे। महात्मा गांधी बोलते थे हमेशा कि हम सबको वैश्विक स्तर पर एक, क्योंकि वो अपने जीवन में दो दो विश्व युद्ध देखे थे, वो कभी नहीं चाहते थे तीसरा विश्व युद्ध हो। तो उनका एक्चुअल में जो सार्वभौमिकता है, सार्वभौमिकता और इस पृथ्वी पर सर्व का सार्वभौमिक अधिकार है, ये महात्मा गांधी का एक कथन था, ऐसा करके आप लिख सकते हो। इनको मोदी जी का याद रहा तो ये मोदी जी के बारे में लिखे। यहाँ पर ये है प्रस्तावना, बड़े-बड़े शब्द लिखे हैं। हिंद प्रशांत की भूमिका है, बढ़े लोकतंत्र है, कूटनीति का विश्वास है, अनिश्चितता है। देखो कितने अच्छे अच्छे इनके नीतिगत अनिश्चितता, संरचना, उद्देश्य। देखो इन्होंने लिखा है जी ट्वेंटी की संरचना, उसका उद्देश्य, उसके वर्तमान वैश्विक चुनौतियां, मध्य भारत की अध्यक्षता एवं के महत्व पर चर्चा करना आवश्यक है। ये बता रहा है कि अब हम लोगों को इसके अंदर चर्चा करना आवश्यक, मतलब प्रस्तावना में बता दिया कि मैं क्या-क्या मुद्दों पर चर्चा करने वाला हूं। ये बता दिया कि मैं अभी बताने वाला हूं संरचना क्या होता है जी ट्वेंटी, कैसे जी ट्वेंटी की संरचना है, इवन भारत की अध्यक्षता भी बताऊंगा, ये बोल रहा है। तो शुरुआत में पूरा बता दिया मैं अंदर क्या कहानी रचने वाला हूं, थोड़ा सा कथन भी लिख दिया। तो मेरे कहने का मतलब है ऐसा ही शुरुआत होना है, अंदर आप क्या करने वाले, इसको और अच्छा किया जा सकता था। संरचना में इन्होंने सिर्फ संरचना शब्द बोल दिया, आप चाहते तो जिस प्रकार यूरोपीय देशों के साथ ये उन्नीस देश शामिल है, जिस प्रकार इस, इस विद्या सार्वभौमिकता के उद्देश्य से, शांति के उद्देश्य से इनको बनाया गया है, जिस प्रकार इसमें अभी चुनौतियां आ रही है, बीच बीच में रूस, रूस यूक्रेन का युद्ध है, इसका चुनौती बढ़ रहा है, ये जो चुनौती बढ़ रहा है, इन सब आधारों पर इस मुद्दे पर चर्चा करना अत्यंत आवश्यक है। वो उसके अंदर में जाकर लिखता तो और बहुत जबरदस्त प्रभाव छोड़ता। सिर्फ आपने संरचना शब्द लिख दिया और थोड़ा सा प्रभाव लिखता और ज्यादा प्रभाव छोड़ता हो। खैर ये एक लिखने का पैटर्न रहेगा। उसके बाद अगर हम बात करूंगा, इन्होंने ये देखो हेडिंग डाला जाता है, इसका उद्देश्य क्या है, इसके सदस्य राष्ट्र कौन-कौन से हैं, इसके बारे में इन्होंने ये सब लिखना चाहा और इस प्रकार से लिखते हुए एक फॉर्मेट बता रहा हूं। राइटिंग भी बहुत सही है इनका। अब यहाँ पे स्कैन होके डाला है तो अलग से दिख रहा है, अलग दिख रहा है। कार्य प्रणाली क्या है, इनके समय चुनौती, ये देखो मैंने बोला ना रूस यूक्रेन युद्ध एक बहुत बड़ा क्या बढ़ रहा है, चुनौती बढ़ रहा है। मुद्रा स्फीति जो सबका आगे पीछे है, महंगाई बनता है वो भी है, स्वास्थ्य चुनौतियां है। भारत और जी ट्वेंटी से इनका क्या है, कुछ इस प्रकार इन्होंने essaywriting किया। और लास्ट में अगर मैं बात करूं तो इन्होंने एक विश्व, यहां पर एक फिर से स्लोगन यूज किया, लास्ट में निष्कर्ष में पहुंच गया, एक विश्व एक परिवार एक भविष्य वसुधैव कुटुंबकम के भाव था ये लाइन। अच्छा, उन्होंने बचा कर रखा था इस बात को, वसुधैव कुटुंबकम ही तो जी ट्वेंटी का असली मुद्दा था और उन्होंने अपने अंदर उसको बचा कर रखा था। आप चाहते तो हम क्या करते हैं, जो बड़े-बड़े हथियार है शुरुआत में ही फेंक देते हैं, लेकिन उन्होंने बचा कर रखा और आखिरी में लिखा वसुधैव कुटुंबकम का जो भाव है, और उसके बाद समाप्त। इसी में से ही समझ में आ गया कि बंदा क्या लिख रहा होगा। और इसके कारण, इसके कारण अगर मैं बात करूंगा तो इनको मेरे ख्याल से थर्टी फोर या थर्टी सिक्स मार्क्स इनको दिया हुआ है।
कितना दिया हुआ है? 30। आज डिप्टी कलेक्टर है ये। तो अभी लास्ट का ही बता रहा हूं, लास्ट में ही लिखा हुआ बंदा है, तो कुछ इस प्रकार ऐसे लिखे जाते हैं। इससे भी अच्छा लिखेंगे आप, इससे भी अच्छा लिखेंगे अगर प्रॉपर फॉर्मेट में चलेंगे तो इससे भी अच्छा। थोड़ा डायग्राम कम पड़ गया इनके में, डायग्राम की कमी थी। जी ट्वेंटी का एक्चुअल में इसको डायग्राम बनाता था, और कुछ नहीं तो कम से कम थोड़ा सा लोगो बनाना था कि जी ट्वेंटी का लोगो कैसा था, कैसे एक अर्थ था, कैसे कमल का फूल था, ऐसे उसको बनाना था। तो मेरे कहने का मतलब है हमको ऐसा थोड़ा सा या पूरा वर्ल्ड मैप बनाते, वर्ल्ड मैप में आप लोकेट कर देते ये ये देश इसके मेंबर हैं, यूरोपीय देश इसके मेंबर है, तो और आइडिया थे इसमें। होता क्या एग्जाम हॉल में, मैं क्या, हम लोग कितना भी चर्चा करें एग्जाम हॉल में हमारा दिमाग इतना तेजी से भागता है या हम ज़्यादा सोच नहीं पाते, समय की कमी होती है, छूट जाते हैं। लेकिन हम इससे भी अच्छा लिखेंगे। बात समझ में आ रहा है? कम से कम हम कोशिश करेंगे कि हमको 35 से 40 नंबर मिल ही जाए, एटलीस्ट जो इसका तैयारी करके गए उसमें तो मिलना चाहिए। एक आध ठो ऐसा विषय पड़ेगा जिसमें आपको तैयारी नहीं है तो आप क्या करोगे, उसमें जोड़ जोड़ के लिखोगे, जोड़ जोड़ के लिखोगे तो उसी में 25-30 नंबर मिलेगा, तो बाकी में आप 40-40 लाए रहो, तो ऐसे जोड़ के लगभग 140 तक आपके नंबर आते हैं। क्लियर है? लगभग लगभग मैंने फॉर्मेट दे दिया कि कैसे पढ़ना है। तीन ही मुद्दे रहेंगे, एक भूमिका, एक विषय और एक आखिरी में निष्कर्ष। विषय के मुद्दे आपको याद रखना है, विषय के मुद्दे याद रखना है। कल से मैं स्टार्ट करने वाला हूं एक विषय के बारे में जिसको आपको पढ़ कर आना है, और वह है महतारी वंदन योजना। अच्छा, स्टार्ट करूंगा मैं रैंडम, मैं राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय और छत्तीसगढ़ अलग अलग डिवाइड करके नहीं। आज महतारी वंदन योजना डिस्कस करता हूं, हो सकता है कल मैं यूसीसी के बारे में चर्चा कर दूं, समान नागरिक संहिता के बारे में चर्चा कर दूं। बात समझ में आ रहा है? तो कल आप लोग के पास दो चीजें हैं, दो चीजें। नंबर एक, पूरा स्लोगन, पहले तो बराबर नोट्स बनाओ, स्लोगन याद रहे, महात्मा गांधी ने क्या कहा था या हमारे मदर टेरेसा जी ने क्या कहा था, या सिर्फ कविता याद करके आओ। और उसके बाद आपको अगर मैं बोलूं तो दूसरा आपको पढ़कर आना है। अच्छा, याद करके भी आना है ना, सबसे मेन टास्क है वो याद होना चाहिए ना जी, तो याद करके आना है। और अभी याद किए रहोगे तो एग्जाम हॉल में भी अच्छा रहेगा। क्लियर है इतना?